Hello friends, welcome back to our channel. तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जियान चैन मार्शल आर्ट कंपटीशन में आ चुका था और लियुन फैंग ने उसे चैलेंज भी किया था कि वो उसके साथ डेथ मैच खेलेगा, लेकिन लॉर्ड जाओ और ग्रैंड कमांडर की वजह से अभी जियान चैन और लियुन फैंग की फाइट को टाल दिया जाता है क्योंकि लियुन फैंग इस कंपटीशन में नहीं था। इसके बाद लॉर्ड जाओ सभी के सामने आते हुए मार्शल आर्ट कंपटीशन को स्टार्ट कर देते हैं, जिसके बाद सभी लोग अपने अपने टोकन नंबर्स ले लेते हैं। इस पर अब डार्क इलेवन जियान चैन से पूछता है कि उसे कौन सा नंबर मिला है, तो जियान चैन उसे दिखाता है जिसमें एक नंबर था। इस पर वो कहता है कि ये तो गुड लक की निशानी है। तो चैंटियन हाओ कहता है कि नंबर किसी की स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है, इसीलिए जियान चैन अच्छा होगा कि तुम प्रे करो कि रिंग में तुम मेरे सामने ना आओ, वरना मैं तुम्हें एक भयानक मौत दूंगा। इसके अलावा लियू जियान फैंग भी जियान चैन से पूछता है कि मुझे लगा नहीं था कि तुम यहाँ जिंदा वापस आ पाओगे, जिस पर जियान चैन कहता है कि तुम्हारे हायर किए गए ब्लड इविल मेंशन के असैसिन्स तुम्हारी ही तरह यूजलेस थे, इसीलिए मैं आसानी से बच गया। इस पर वो चौंकते हुए कहता है कि तुम किस मेंशन की बात कर रहे हो, मैंने तो किसी को भी तुम्हें मारने के लिए नहीं भेजा। तो जियान चैन उससे कहता है कि तुम चाहे कितने भी बहाने क्यों न बना लो, तुमने जो किया है उसकी भरपाई तुम्हें करनी ही पड़ेगी। इसके तुरंत बाद ही पहला राउंड स्टार्ट हो जाता है जो कि जियान चैन और चैन हाई के बीच होता है, जिस पर अब जियान चैन भी जंप मारते हुए सीधे अरीना में चला जाता है। जियान चैन को जाता हुआ देखकर चैन टियान हाओ लियुन फैंग से कहता है कि इसे हमसे बदला लेने के लिए जिंदा भी तो बचना होगा। इधर अब जैसे ही जियान चैन अरीना में आता है तो उसे देखकर चैन हाई उससे पूछता है कि क्या तुम ही जियान चैन हो, जिस पर वो पूछता है कि तुम्हें कैसे पता, तो वो बताता है कि उसके पैट्रियार्क ने उसे ऑर्डर दिया है कि वो अगर जियान चैन को मार देगा तो उसे काफी ज्यादा रिवॉर्ड भी मिलेगा। इधर चैन हाई को देखकर डार्क इलेवन काफी ज्यादा परेशान होता है क्योंकि उसे हाल ही में खबर मिली थी कि चैन हाई ने काफी सारे स्पिरिचुअल पिल्स को खरीदा है, जिसकी मदद से वो अब six grade of spiritual realm पे पहुंच चुका है। और वही नहीं, वो अब मून लेवल सेगमेंट में सिक्स लेवल पर है। लेकिन जियान चैन का कॉन्फिडेंस तो आसमान छू रहा था, इसीलिए वो चैन हाई को इडियट बोलते हुए उसे दिन में सपने देखने को मना करता है क्योंकि दूसरे पार्टिसिपेंट्स भी वेट कर रहे थे, जिस पर चैन हाई को भी काफी ज्यादा गुस्सा आता है। और इसी के साथ इनका फर्स्ट राउंड स्टार्ट हो जाता है। फर्स्ट राउंड के स्टार्ट होते ही चैन हाई बिना मौका दिए जियान चैन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। चैन हाई को अपनी तरफ आता हुआ देखकर जियान चैन अपनी स्पीड टेक्निक का यूज करते हुए वहां से आगे बढ़ जाता है और चैन हाई जहां था वहीं रुक जाता है। जिसके बाद जियान चैन सीढ़ियों से नीचे उतरते हुए इन्हें अगले राउंड को स्टार्ट करने के लिए कहता है। ये देखकर लोगों को लगता है कि जियान चैन डर के मारे फाइट नहीं करना चाहता है, इसीलिए अब रेफरी भी ये अनाउंस करने लगता है कि जियान चैन रिंग को छोड़कर बाहर आ चुका है, इसीलिए इस फाइट का विनर चैन हाई है। लेकिन वो अपनी बात पूरी कर पाता उससे पहले ही सभी लोग उसे रोकते हुए चैन हाई की तरफ देखने के लिए कहते हैं और हम देखते हैं कि चैन हाई की हालत कुछ ठीक नहीं लग रही थी, जिसके अगले ही पल हमें जियान चैन के अटैक का असर चैन हाई पर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से चैन हाई की सारी हड्डियां टूट जाती हैं और जगह जगह से उसके कट लग जाते हैं, जिसकी वजह से वो वहीं मैदान में मारा जाता है। ये देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं कि जियान चैन की मूवमेंट इतनी फास्ट थी कि उसे किसी ने भी नोटिस नहीं कर पाया। अब चूंकि चैन हाई धराशायी हो चुका था, इसीलिए रेफरी भी जियान चैन को ही विनर अनाउंस कर देता है। वहीं ग्रैंड कमांडर भी जियान चैन की पावर को देखकर काफी ज्यादा हैरान होते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि जियान चैन का रेलम अभी बहुत ज्यादा लो है, उसकी लेवल इतनी ज्यादा लो है कि वो चैन टियान हाओ और लियू जियान फैंग के सामने नहीं टिक पाएगा। तो लॉर्ड जाओ उन्हें इतनी जल्दी कंक्लूजन पर आने के लिए मना करते हैं क्योंकि कंपटीशन तो बस अभी स्टार्ट हुआ था। वहीं जियान चैन की जीत को देखकर लियू फैंग अपने दांत पीसने लगता है। इधर हम फिर से जियान चैन को देखते हैं जो कि डार्क इलेवन के बारे में सोच रहा था, क्योंकि उसका टोकन नंबर थ्री था और पता नहीं उसकी फाइट किससे होने वाली थी। लेकिन जब जियान चेन अरीना में देखता है तो वहां बहुत बुरी तरीके से फाइट चल रही थी, जिसके बाद वहां पर एक ब्लास्ट भी होता है, जिसे देखकर जियान चेन काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। और हम देखते हैं कि डार्क इलेवन काफी ज्यादा इंजर्ड हो चुका है। उसका ओपोनेंट लियू जियान फेंग होता है और वो उसे मारना चाहता था क्योंकि वो जियान चेन से नफरत करता था और उसके साथ रहने वाले किसी भी इंसान को जिंदा नहीं देखना चाहता था। इस पर डार्क इलेवन उससे कहता है कि अगर मैं मर भी गया तो भी मिस्टर लिंग जियान चेन मेरा बदला तुमसे जरूर लेंगे। इस पर वो हंसने लगता है और उसे बच्चा बोलता है। इसी के साथ वो उसे क्रश करने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगता है। ये देखकर जियान चेन डार्क इलेवन को बचाने के लिए फुल स्पीड में उसके पास चला जाता है और जैसे ही लियू जियान फेंग का पैर डार्क इलेवन के ऊपर पड़ता है तो हम देखते हैं कि वहां से डार्क इलेवन गायब था, क्योंकि जियान चेन ने लियू जियान फेंग के अटैक करने से पहले ही डार्क इलेवन को वहां से बचा लिया था। जिस पर डार्क इलेवन उसे शर्मिंदा करने के लिए उससे माफी मांगता है तो जियान चेन उससे कहता है कि तुम्हें इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए। जिसके बाद वो उसे एक रिकवरी पिल देता है और उसे विश्वास दिलाता है कि वो उसका बदला जरूर लेगा। तभी लियू जियान फेंग जियान चेन का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि तुम्हारी स्पीड बाकी बहुत अच्छी है, ये तुम्हारे भागने में काम आएगी। तुम्हारा फ्रेंड बहुत ज्यादा वीक होने की वजह से मेरा एक फिस्ट भी बर्दाश्त नहीं कर पाया, शायद तुम मेरे एक फिस्ट को सर्वाइव कर पाओ। उसकी बातों से साफ जाहिर हो रहा था कि वो जियान चेन को चैलेंज कर रहा है, इसलिए जियान चेन भी गुस्से में उसका नाम चिल्लाते हुए सीधे अरीना में उसके सामने आ जाता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हें इतना दर्द दूंगा कि तुम्हें अपने पैदा होने पर भी रिग्रेट होने लगेगा। इस पर लियू जियान फेंग फिर से उसका मजाक उड़ाते हुए कहता है कि तुम अपने दोस्त की तरह ही बस छोटे से बच्चे हो जो हमेशा बड़बड़ाता रहता है। अब ये दोनों ही एक दूसरे से फाइट करने के लिए रेडी थे, इसीलिए रेफरी भी लॉर्ड जाओ और ग्रैंड कमांडर से इस बात की इजाजत मांगता है, जिस पर ये दोनों भी इनके डुअल के लिए परमिशन दे देते हैं, क्योंकि इन दोनों को ही अपने अपने शेरों पर बहुत ज्यादा बिलीव होता है। लॉर्ड जाओ को जियान चेन पर बिलीव होता है कि वो जीत जाएगा और ग्रैंड कमांडर को लियू जियान फेंग पर बिलीव होता है कि वो जियान चेन को हरा देगा। इस पर अब चैन फैमिली के पैट्रियार्क लियू फैमिली के पैट्रियार्क से पूछते हैं कि आपके बेटे के जीतने के चांसेस कितने होंगे, तो वो उन्हें बताते हैं कि लियू जियान फेंग कुछ दिन पहले ही स्पिरिचुअल रेल्म के एट्थ ग्रेड पर प्रमोट हो चुका है और स्वीटी क्वीन सैन और जुओ लुई के अलावा यहाँ पर उसका कोई भी ओपोनेंट नहीं है। जिस पर चैन फैमिली के पैट्रियार्क को काफी बुरा लगता है क्योंकि उनका बेटा चैन टियान हाओ लियू जियान फेंग से ज्यादा पावरफुल है। तभी चैन टियान हाओ लियू जियान फेंग से जियान चेन को तुरंत मारने के लिए मना करता है और कहता है कि तुम उसे तड़पा तड़पा के मारना है, जिस पर वो भी उसे बिलीव दिलाता है कि वो जियान चेन को बहुत बुरी मौत देगा। इसके तुरंत बाद रेफरी भी इस फाइट को स्टार्ट कर देता है। इस पर लियू जियान फेंग जियान चेन से कहता है कि शायद तुम एक बात नहीं जानते होगे कि ब्लू फायर सिटी में मुझे स्वॉर्डमैनशिप में इनविंसिबल माना जाता है। इतना ही नहीं, मेरे पास स्वॉर्डमैनशिप के अलावा कुछ पावरफुल स्किल्स भी हैं जिनके बारे में किसी को नहीं पता है, और मैं होप करता हूँ कि तुम मेरी स्ट्रॉन्गेस्ट स्किल को देखने के बाद अपनी सबसे पावरफुल स्किल का यूज करोगे। इसी के साथ वो अपनी पावर का यूज करते हुए रैगिंग ड्रैगन फिस्ट को समन कर लेता है, जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं और किसी को भी बिलीव नहीं होता है कि लियू जियान फेंग के पास लियू फैमिली की सबसे पावरफुल स्किल है और वो भी इतने परफेक्शन के साथ उसे यूज कर रहा है। वहीं लियू फेंग मनी मन जियान चेन से कहता है कि अच्छा हुआ जो तुम मेरे हाथों से मरने से बच गए, वरना तुम्हें और ज्यादा दर्द होता। तभी जियान चेन भी अपनी पावर का यूज करते हुए हुआन कॉन बिलीव फिस्ट को समन कर लेता है और लियू जियान फेंग से कहता है कि तुम्हारी स्किल मेरे स्किल के सामने कचरा है और कुछ भी नहीं है, अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि एक असली स्किल क्या होती है। जिसके साथ ही वो लियू जियान फेंग पर अटैक कर देता है। तो लियू जियान फेंग भी टाइम वेस्ट ना करते हुए जियान चेन पर अपनी रैगिंग ड्रैगन फिस्ट का यूज करते हुए अटैक कर देता है। और जैसे ही लियू जियान फेंग का अटैक जियान चेन के सामने आता है तो जियान चेन अपनी हुआन कॉन बिलीव फिस्ट से उस पर अटैक करता है और हम देखते हैं कि जियान चेन का अटैक इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि लियू जियान फेंग का अटैक वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसकी वजह से लियू जियान फेंग की चीख निकल जाती है। और अब जियान चैन अपनी हुआन कान बिलीव फिस्ट का यूज करते हुए सीधे लियू जियान फेंग की तरफ बढ़ने लगता है। ये देखकर ग्रैंड कमांडर काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं कि जियान चैन ने बस एक ही अटैक से लियू जियान फेंग के सबसे पावरफुल अटैक को भी डिस्ट्रॉय कर दिया और अब उसे मारने के लिए बढ़ रहा है। वहीं लियू फैमिली के पैट्रियार्क और लियू जियान फेंग के फादर जियान चैन को लियू जियान फेंग की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं तो वो उसे जल्दी से हार मान जाने के लिए कहते हैं, लेकिन उन्होंने ऐसा करने में काफी ज्यादा देर कर दी थी क्योंकि जियान चैन बस एक पल के अंदर ही लियू जियान फेंग के आर पार हो जाता है, जिसकी वजह से लियू जियान फेंग काफी ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। और हम देखते हैं कि लियू जियान फेंग की हड्डियां जगह जगह से क्रैक होने लगती हैं और बस वो वहीं के वहीं धराशायी हो जाता है। और अब लियू जियान फेंग की वही कंडीशन हो जाती है जो कि वो जियान चैन की करना चाहता था। अब अपने बेटे की ये कंडीशन देखकर उसके फादर से रहा नहीं जाता है, इसीलिए वो अपनी चेयर से भागकर सीधे अपने बेटे के पास जाने लगते हैं, जिस पर लॉर्ड जाओ ग्रैंड कमांडर से कहते हैं कि मैंने आपसे कहा था कि आपको इतनी जल्दी कंक्लूजन पर नहीं पहुंचना चाहिए, देखिए आप गलत साबित हुए और जियान चैन जीत चुका है। लेकिन उनका ध्यान तो लियू जियान फेंग पर था जिसे उसके फादर संभाल रहे थे और वो उसके लिए काफी ज्यादा वरिड भी थे। और जैसे ही वो अपने बेटे को चेक करते हैं तो ये जानकर उनके पैरों तले जमीन खिसक जाती है कि जियान चैन ने लियू जियान फेंग की हड्डियां तोड़ने के अलावा उसके एलेक्सर फील्ड और स्पिरिट पूल को भी डिस्ट्रॉय कर दिया है। इसीलिए वो गुस्से में जियान चैन से पूछते हैं कि आखिर तुमने मेरे बेटे को इतनी जोरों से क्यों मारा कि उसकी हालत हो चुकी है। जिस पर जियान चैन कहता है कि मुझे क्या पता था कि लियू जियान फेंग इतना ज्यादा कमजोर है कि वो मेरे एक पंच को भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है, और वैसे भी उसने लास्ट फाइट में डार्क इलेवन के साथ जो किया वो इसके मुकाबले कुछ भी नहीं है। जियान चैन का ये जवाब सुनकर लियू जियान फेंग के फादर अपने दांत पीसते हुए वहां से चले जाते हैं, क्योंकि उन्हें अपने बेटे का इलाज भी करवाना था और उसकी हड्डियां भी जुड़वानी थी। लेकिन वो जाते हुए जियान चैन को एक धमकी देकर जाते हैं कि वो उसे देख लेंगे। उनके जाते ही वहां पर खड़ा रेफरी भी जियान चैन को विनर अनाउंस कर देता है। वहीं हम जनता जनार्दन को देखते हैं जिसके मुंह अभी भी खुले के खुले होते हैं, क्योंकि उन्हें बिलीव नहीं था कि जियान चैन ने एक एक करके दो अपोनेंट्स को एक ही एक पंच में डिस्ट्रॉय कर दिया। अब ग्रैंड कमांडर लॉर्ड जाओ से कहते हैं कि शायद जियान चैन के लिए ये फाइट कुछ ज्यादा ही आसान रही, लेकिन मुझे बिलीव है कि चैंटियन हाउस जियान चैन को डेफिनेटली हरा देगा। जिस पर लॉर्ड जाओ मुस्कुराते हुए वेट करने को कहते हैं। इसके बाद एक एक करके सभी लोगों की फाइट भी स्टार्ट हो जाती है, जहां राउंड फाइव में हम सीटू क्विंगसेन वर्सेस जुई लुओ को देखते हैं, जहां सीटू क्विंगसेन जीतती है। इसके बाद राउंड टेन में हम Ling Jianchen वर्सेस वू डेडुओ को देखते हैं। हाँ, एक नाम है और इस राउंड में ऑब्वियसली जियानचेन ही जीतता है। इसके बाद राउंड ट्वेल्व को दिखाया जाता है, जहां पर सीटू क्विंगसेन वर्सेस चैंटियन हाओ होता है, जहां पर हम चैंटियन हाओ देखते हैं जो कि इजीली उसे हरा देता है। जिसके बाद सभी राउंड्स के विनर्स को अनाउंस कर दिया जाता है और हम देखते हैं कि यहाँ पर अब दो ही लोग बचे हुए थे, जिसमें से पहला जियान चैन, दूसरा चैंटियन हाओ होता है। जहाँ पर अब लास्ट राउंड में इन दोनों जीनियस की फाइट होने वाली थी, इसीलिए अब ये दोनों लोग एक दूसरे से फाइट करने के लिए मैदान में आमने सामने आ जाते हैं, जिसे देखकर लोग आपस में बात करने लगते हैं कि इसमें जियान चैन मारा जाएगा क्योंकि चैंटियन हाओ यहाँ पे सबसे ज्यादा पावरफुल है और उसके सामने कोई सेतु भी नहीं टिक पाई। लेकिन यहाँ पर सिर्फ डार्क इलेवन ही ऐसा था जो जियान चैन के लिए चेयरअप कर रहा था। वहीं हम ग्रैंड कमांडर और लॉर्ड जाओ को देखते हैं, जहाँ पर ग्रैंड कमांडर को बिलीव था कि इस फाइट में चैंटियन हाओ ही जीतेगा, जिस पर लॉर्ड जाओ उनसे पूछते हैं कि क्या आपको कंक्लूजन निकालने की बीमारी है जो आप फाइट से पहले ही हमेशा कंक्लूजन निकाल के बैठ जाते हैं, जिस पर वो हाँ बोलते हैं। इधर अब चैंटियन हाओ जियान चैन से कहता है कि तुम्हें इतना ज्यादा खुद पर प्राउड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ का फाइनल विनर तो मैं ही बनूंगा। जिसके जवाब में जियान चेन कहता है कि चैंटियन हाओ, मैं जब तुमसे पहली बार मिला था तो मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हारी जिंदगी तुमसे ले लूंगा और आज के दिन मैं वो अपना प्रॉमिस पूरा कर दूंगा। इसके तुरंत बाद वो सुपरवाइजर लॉर्ड जाओ से एक रिक्वेस्ट करता है कि वो चैंटियन हाओ के साथ कोई नॉर्मल डुओ नहीं करना चाहता है, वो उसके साथ लाइफ एंड डेथ का मैच खेलना चाहता है। उसके इस प्रपोजल को सुनकर वहां पर आए सभी लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड होने लगते हैं, क्योंकि उन्होंने काफी टाइम से शायद डुअल मैच नहीं देखा था जो कि लाइफ और डेथ का हो। और वहीं खड़ा रेफरी भी चैंटियन हाओ की तरफ घूरे जा रहा था कि वो उसके बारे में क्या जवाब देता है। और हम देखते हैं कि चैंटियन हाओ भी जियान चेन को मारना चाहता था, इसीलिए वो इस लाइफ एंड डेथ के डुअल को एक्सेप्ट कर लेता है, जिसके साथ ही ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड हमने देखा था कि जियान चैन और चैंटियन हाओ दोनों ही सभी मैचेस को जीतते हुए टॉप पर आ चुके थे और अब ये दोनों ही एक दूसरे के सामने खड़े थे, जहां जियान चैन लॉर्ड जाओ और ग्रैंड कमांडर से रिक्वेस्ट करता है कि वो चैंटियन हाओ के साथ लाइफ एंड डेथ का मैच खेलना चाहता है, जिस पर ये दोनों भी उसे परमिशन दे देते हैं। जिसके बाद चैंटियन हाओ भी इस लाइफ एंड डेथ के मैच के लिए रेडी हो जाता है, जिस पर पहले तो लॉर्ड मो सोचते हैं कि आखिर जियान चैन ऐसा क्यों कर रहा है, वो चैंटियन हाओ के साथ लाइफ एंड डेथ का मैच क्यों खेलना चाहता है, जबकि वो इजीली नॉर्मल मैच को खेलकर उसे हरा सकता है। इसीलिए वो उससे पूछते हैं कि क्या तुम ये वाकई लाइफ एंड डेथ का मैच खेलना चाहते हो, जिस पर जियान चैन हाँ में से हिलाता है। जिस पर अब किसी और पार्टिसिपेंट को कोई ऑब्जेक्शन न होने पर लॉर्ड जाओ इस मैच को स्टार्ट करने वाले होते हैं, लेकिन उससे पहले ही ग्रैंड कमांडर आगे बढ़ते हुए इस लाइफ एंड डेथ के मैच को स्टार्ट कर देते हैं और वहां पर आए लोग भी पैसा वसूल फाइट को देखने के लिए एक्साइटेड होने लगते हैं। अब चैंटियन हाओ जियान चैन से कहता है कि अभी तक तो मैं तुम्हारा सिर्फ कल्टीवेशन बेस डिस्ट्रॉय करके तुम्हें सड़कों पर भीख मांगते हुए देखना चाहता था, लेकिन कोई बात नहीं, अब मैं तुम्हें इसके लिए भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तो जियान चैन भी फाइटिंग की पोजीशन में आते हुए कहता है कि चलो देखते हैं कि तुम मेरा क्या बिगाड़ सकते हो, जिसके साथ ही ये दोनों एक दूसरे से फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। जहां फाइट के दौरान जियान चैन की स्पीड लो होने की वजह से चैंटियन हाओ जल्दी उसके वीक पॉइंट का पता लगा लेता है और उसके वीक पॉइंट पर अटैक करता है, लेकिन उससे पहले ही जियान चैन बड़ी स्पीड में उसके पीछे आकर उस पर शैडो ब्लड स्लैश की स्काई स्लॉटरिंग टेक्निक का यूज करते हुए अटैक कर देता है। लेकिन जियान चैन का अटैक चैंटियन हाओ को टच भी कर पाया उससे पहले ही चैंटियन हाओ उसके अटैक को ब्लॉक कर लेता है और उससे कहता है कि तुम्हारा अटैक मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, जिसके साथ ही वो उस पर दूसरा अटैक करते हुए उसे दूर भेज देता है और फिर it's my turn कहते हुए इन्फिनिट डिवाइन स्वॉर्ड टेक्निक का यूज करते हुए जियान चैन पर अटैक करने लगता है, जिसकी वजह से जियान चैन को संभलने का मौका भी नहीं मिल पाता है। इसीलिए जियान चैन उसके अटैक को सिर्फ डॉज करने लगता है और लगातार ब्लॉक करने लगता है। अभी जियान चैन चैंटियन हाओ के अटैक को ब्लॉक कर ही रहा होता है कि तभी चैंटियन हाओ स्पीड में उसके सामने आते हुए उस पर अटैक कर देता है। हालांकि जियान चैन उसके इस अटैक को ब्लॉक तो कर लेता है, लेकिन चैंटियन हाओ का अटैक ये अनएक्सपेक्टेड था, इसीलिए जियान चैन थोड़ा सा इंजर्ड हो जाता है। जिस पर अब चैंटियन हाओ जियान चैन से कहता है कि ये तो मानना पड़ेगा कि तुम्हारे अटैक काफी पावरफुल हैं, लेकिन तुम सिर्फ स्पिरिचुअल रैल्म के फिफ्थ ग्रेड पर हो और तुम्हारी पावर्स मेरे सामने कुछ भी नहीं है। तो जियान चैन उसे इतनी जल्दी खुश होने के लिए मना करता है और उसे बताता है कि वो तो सिर्फ उसके ninth grade of spiritual realm की पावर को टेस्ट कर रहा था कि वो कैसी होती है। इस पर चैंटियन हाओ जंप मारते हुए हवा में आ जाता है और कहता है कि चलो देखते हैं क्या तुम और कितना हंसते हो। चैंटियन हाओ की जंप को देखकर किसी को समझ में नहीं आता है कि आखिर चैंटियन हाओ ने हवा में जंप क्यों लगाई है। तभी हम देखते हैं कि चैंटियन हाओ जंप करते ही कुछ चांटिंग करने लगता है, जिसे देखकर चैन फैमिली के पैट्रियार्क समझ जाते हैं कि वो उनके सीक्रेट फार्मूला का यूज कर रहा है। चैंटियन हाओ की चांटिंग की वजह से वहां पर एक यिन यांग फॉर्मेशन क्रिएट होने लगता है और फिर Chentian Hao infinite divine sword technique का यूज करते हुए वहां पर अनपैरेलल स्वॉर्ड को समन करने लगता है, जिसे देखकर ग्रैंड कमांडर कहते हैं कि चैंटियन हाओ वाकई बहुत ज्यादा टैलेंटेड है, इसने ninth grade of spiritual realm पर होने के बावजूद भी स्पेस की पावर को कंट्रोल करना सीख लिया है। अब तो जियान चैन का बच पाना नामुमकिन है, जिस पर लॉर्ड जाओ कहते हैं कि लास्ट मोमेंट पे कुछ भी हो सकता है। अब तक चैंटियन हाओ ने अनपैरेलल स्वॉर्ड को पूरी तरीके से समन कर लिया था, इसीलिए वो जियान चैन को अपने फेथ को एक्सेप्ट करने के लिए कहता है और फिर अपनी अनपैरेलल स्वॉर्ड से जियान चैन पर अटैक कर देता है, जिसे देखकर जियान चैन समझ जाता है कि अब उसे इस फाइट को सीरियस लेना होगा, इसीलिए वो अपनी आंखें बंद कर लेता है और अपने हाथ जोड़ लेता है, जिसके साथ ही वो triangle coated sculpture silent all का यूज करते हुए वहां पर एक ब्लैक होल को समन कर लेता है और उसे चैंटियन हाओ के अटैक के सामने ले आता है, जिसकी वजह से चैंटियन हाओ का अटैक उससे टकरा जाता है और हम देखते हैं कि बस कुछ ही सेकंड्स के अंदर चैंटियन हाओ का अटैक उस ब्लैक होल में पूरी तरीके से समा जाता है, जिसे देखने के बाद तो चैन फैमिली के पैट्रियार्क के साथ साथ किसी को भी समझ नहीं आता है कि आखिर किस टाइप का मार्शल आर्ट है। वहीं जियान चैन की इस ब्लैक होल वाली पावर को देखने के बाद तो ग्रैंड कमांडर की भी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है, क्योंकि जियान चैन का ये ब्लैक वोर्टेक्स अपने अंदर बहुत ज्यादा पावर समेटे हुए था। और लॉर्ड जाओ तो बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे क्योंकि उन्हें पहले ही अंदाजा था कि जियान चैन ने कोई अपना ट्रम्प कार्ड पहले ही छुपा कर रखा होगा। लेकिन जियान चैन की इस पावर को देखते ही चैंटियन हाओ के कौवा, तोते, चिड़िया सब कुछ उड़ जाते हैं और वो जियान चैन से पूछता है कि भाई ये मूव कौन सा है, जिस पर जियान चैन उसे इस मूव का नाम बताने के लिए उसके पास जाने लगता है। अब चैंटियन हाओ की एनर्जी खत्म होने की वजह से वो एग्जॉस्ट हो चुका था क्योंकि उसने इतनी बड़ी स्वॉर्ड को जो समन किया था, इसीलिए वो जियान चैन से बचने के लिए अपनी हार मानते हुए उसे माफी मांगने लगता है, जिसके जवाब में Jian Chen shadow blood slash के फर्स्ट मूव को एक्टिव कर देता है, जिसे देखते ही चैंटियन हाओ के फादर उसे बचाने के लिए उसकी ओर भाग पड़ते हैं। लेकिन उससे पहले ही Jian Chen shadow blood slash के फर्स्ट मूव यानी कि मैन स्लॉटिंग टेक्निक का यूज करते हुए चैंटियन हाओ के चेस्ट पर एक अटैक करता है, जिसकी वजह से चैंटियन हाओ की चेस्ट पर काफी बड़ा काटा जाता है और वो इंजर्ड हो जाता है और वो हवा में ही नीचे गिर जाता है। लेकिन जमीन पर गिरने से पहले उसके फादर वहां पहुंच जाते हैं और उसे गोदी ले लेते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या वो ठीक है, जिस पर वो सिर्फ एक ही बात कहता है कि फादर जियान चैन से बदला जरूर लेना। जितना कहते ही वो मर जाता है, जिस पर उसके फादर भी उसे प्रॉमिस करते हैं कि वो चैंटियन हाओ से उसकी मौत का बदला जरूर लेंगे, जिसके बाद वो उसे जमीन पर लिटा देते हैं और फिर जियान चैन की तरफ बढ़ते हुए कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने मेरे बेटे को मारा, अब मैं तुम्हें बहुत बुरी मौत दूंगा। अब चैन निंग लोंग को इतने गुस्से में देखकर सभी को लगता है कि जियान चैन उनके सामने नहीं टिक पाएगा, क्योंकि चैन निंग लोंग जेनवू रेल्म में है और जियान चैन स्पिरिचुअल रेल्म में। लेकिन जियान चैन बिना डरे ही चैन निंग लोंग से कहता है कि तुम्हारे बेटे और मैंने एक साथ लाइफ एंड डेथ के मैच के लिए एग्री किया था और अगर वो मारा गया है तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। बट चैन निंग लोंग जियान चैन की कोई बात पर बिलीव नहीं करना चाहते थे और ना ही उसकी कोई बात सुनना चाहते थे, क्योंकि उनका बेटा मर चुका था, इसीलिए वो जियान चैन पर सीधे अटैक कर देते हैं। अब वो जियान चैन को कुछ कर पाए उससे पहले ही लॉर्ड जाओ वहां आ जाते हैं और उनके हाथ को पकड़ लेते हैं और उन्हें वहीं रुकने के लिए कह देते हैं, जिस पर चैन निंग लोंग लॉर्ड जाओ से कहते हैं कि ये जियान चैन और चैन फैमिली के बीच की बात है, इसमें तुम अगर नहीं पड़ो तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा, वरना तुम चैन फैमिली से दुश्मनी मोल ले लोगे। लेकिन लॉर्ड जाओ उसे साफ शब्दों में समझा देते हैं कि ये ब्लू फायर आर्मी की कॉम्पिटिशन की साइड है और यहाँ पर चाहे तुम्हारी फैमिली का कोई मैटर हो चाहे कुछ भी हो, तुम यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी ट्रबल क्रिएट नहीं कर सकते हो और अगर तुम ऐसा कुछ भी करते हो तो तुम ब्लू फायर आर्मी को अपना दुश्मन बना लोगे। इतना कहते ही वो चैन निंग लोंग को हल्का सा धक्का देकर दूर फेंक देते हैं, जिस पर चैन निंग लोंग खुद को संभालते हुए लॉर्ड जाओ से कहते हैं कि तुम ये अच्छा नहीं कर रहे हो। इस पर लॉर्ड जाओ उनसे कहते हैं कि मुझे फर्क नहीं पड़ता है कि तुम चैन फैमिली से हो या किसी और फैमिली से हो, अगर तुम हमारी ब्लू फायर आर्मी से दुश्मनी लोगे तो तुम्हें सिर्फ मौत मिलेगी। तभी पीछे से ग्रैंड कमांडर आ जाते हैं जो कि लॉर्ड जाओ से कहते हैं कि वाकई तुम्हारी बातों को सुनकर लग रहा है कि तुम ब्लू फायर आर्मी के सुपरवाइजर बनने के लिए लायक हो। इस पर लॉर्ड जाओ ग्रैंड कमांडर से पूछते हैं कि आखिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जिस पर ग्रैंड कमांडर भी हंसते हुए कहते हैं कि तुम शायद भूल चुके हो कि मैं भी ब्लू फायर आर्मी का एक लीडर हूँ और इसीलिए मुझे लगता है कि ग्रैंड कमांडर होने के नाते मेरे पास भी अधिकार है कि मैं इस कॉम्पिटिशन को भी यहीं खत्म कर सकता हूँ। तो लॉर्ड जाओ तिरछी नजर से उनकी तरफ देखते हुए कहते हैं कि तुम्हारा क्या मतलब है। इस पर ग्रैंड कमांडर कहते हैं कि जियान चैन और चैन टियान हाओ के बीच का डुअल खत्म होने के साथ ही ये कंपटीशन में यहाँ खत्म हो चुका है और एज ए सुपरवाइजर ना ही तुम्हारे पास कोई क्वालिफिकेशन या कोई रीजन है जो तुम चैन फैमिली और जियान चैन के बीच इंटरफेयर कर रहे हो। इस पर अब लॉर्ड जाओ कहते हैं कि जियान चैन के दुश्मन काफी सारे हैं, इसीलिए आज के दिन मैं उसकी टेक केयर करूंगा ताकि कंपटीशन के बाद भी कोई इसे हर्ट ना कर सके। उनकी बात को सुनकर ग्रैंड कमांडर अपनी असली औकात में आ जाते हैं और लॉर्ड जाओ के विंड स्प्लिटिंग पंच को चैलेंज करते हुए उन पर अटैक करने लगते हैं, जिसके साथ ही वो चैन निंगलोंग को जियान चैन पर अटैक करने के लिए कहते हैं क्योंकि वो खुद तो लॉर्ड जाओ को संभाल रहे थे। तो चैन निंगलोंग भी इसके लिए ग्रैंड कमांडर को thank you बोलते हुए सीधे जियान चैन की तरफ बढ़ जाते हैं ताकि वो उसके ब्लड को अपने बेटे को सेक्रीफाइस कर सके। अब जैसे ही लॉर्ड जाओ ये देखते हैं कि ग्रैंड कमांडर और चैन निंगलोंग दोनों ही एक साथ जियान चैन पर अटैक कर रहे हैं तो ये देखकर वो जियान चैन को वहां से भागने के लिए कहते हैं, जिस पर जियान चैन उनकी आज की इस हेल्प के लिए उन्हें thank you बोलता है और उन्हें कभी भी न भूलने की बात करता है। लेकिन वो यहाँ से जाने वाला नहीं था, इसीलिए वो खुद अपने मैटर को सॉल्व करने के लिए आगे बढ़ जाता है और ग्रैंड कमांडर भी लॉर्ड जाओ पर अटैक कर देते हैं, लेकिन लॉर्ड जाओ उनके अटैक को अपने हाथों से ही तुरंत रोक देते हैं, जिसकी वजह से वहाँ एक शॉक वेव क्रिएट होती है। लेकिन हम देखते हैं कि किसी का भी ध्यान उन पर नहीं था, सभी लोग जियान चेन को देख रहे थे क्योंकि जियान चेन इतना कमजोर होने के बावजूद भी जेनवू रेल्म के फाइटर से लड़ने जा रहा था, इसीलिए सभी लोगों का उसका क्रेज बहुत ज्यादा पसंद आता है। इधर जियान चेन अपनी शैडो ब्लड स्लैश की थर्ड मूव का यूज करते हुए निंगलोंग पर अटैक कर देता है। ये देखकर निंगलोंग कहता है कि क्या बेवकूफ वाली ट्रिक है, जिसके साथ ही वो जियान चेन पर अटैक करने लगता है और एक एक करके उसकी सभी शेडोज को डिस्ट्रॉय कर देता है डिस्ट्रॉय कर देता है। ये देखकर जियान चेन सीधे निंगलोंग पर अटैक करता है, लेकिन हम देखते हैं कि निंगलोंग अपने एक ही हाथ से सीधे जियान चेन की स्वॉर्ड को रोक लेता है और उस पर सीधे एक पाम अटैक करता है, जिसकी वजह से जियान चेन काफी दूर जाकर गिर जाता है और वो इंजर्ड भी हो जाता है और उसके मुंह से ब्लड भी आने लगता है, जिसके साथ ही जियान चेन की स्वॉर्ड वहीं निंगलोंग के पास छूट जाती है। ये देखकर चैन निंगलोंग जियान चेन से कहता है कि अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि हमारे बीच कितना बड़ा गैप है, मेरे जैसे जेनवू रेल्म के स्ट्रॉन्ग मास्टर के लिए तुम्हें मारना बिल्कुल एक चींटी को मारने के बराबर है। तो जियान चेन हंसते हुए कहता है कि जेनवू रेल्म में होने की वजह से तुम कुछ ज्यादा ही कॉन्फिडेंट हो, तुम तो वो फ्रॉग हो जो कि एक कुएं में रहने की वजह से यही सोचता है कि ओशन बहुत छोटा है। जियान चेन की बात को सुनकर चैन निंगलोंग का पारा और भी ज्यादा हाई हो जाता है, इसीलिए वो जियान चेन को मारने के लिए उस पर हेवनली थंडर क्लॉ से अटैक करते हैं। ये देखकर जियान चेन अपने सामने एक छोटे से ब्लैक होल को क्रिएट कर लेता है और देखते ही देखते चैन निंगलोंग का हाथ सीधे उसमें चला जाता है, जिसके साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि ग्रैंड कमांडर ने जियान चेन को मारने के लिए चैन निंगलोंग के साथ हाथ मिला दिया था और फिर लॉर्ड जाओ और जियान चेन पर अटैक कर दिया था, जहां फाइट के दौरान ही जियान चेन ने चैन निंगलोंग का कुछ ज्यादा ही मजाक उड़ा दिया था।
जिसकी वजह से उसका पारा एकदम हाई हो जाता है और वो बिना सोचे समझे ही जियान चैन पर हेवनली थंडर क्लॉ से अटैक कर देता है। ये देखकर जियान चैन भी अपने सामने एक छोटा सा ब्लैक होल क्रिएट कर लेता है और उसमें चैन निंगलोंग का हाथ सीधे चला जाता है और वहीं से उसका हाथ कट जाता है, जिसकी वजह से वो दर्द के मारे चिल्ला उठता है। जिस पर अब जियान चैन खुद को संभालते हुए चैन निंगलोंग से कहता है कि तुम भले ही जेनवू रेल्म के फर्स्ट ग्रेड के स्ट्रॉन्ग मास्टर ही क्यों ना हो, लेकिन तुमने मुझे कमा कर बहुत बड़ी गलती कर दी है। जिस हाथ से तुमने सालों तक प्रैक्टिस की है, ट्रेनिंग की है, अब वो सिर्फ एक कचरा है। जियान चैन की बातों को सुनकर और अपने कटे हुए हाथ को देखकर चैन निंगलोंग बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है और फिर अपनी छुपी पावर का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से उसके आसपास एक एनर्जी का टोर्नेडो क्रिएट हो जाता है। ये देखकर जियान चैन समझ नहीं पाता है कि आखिर ये कर क्या रहा है, जिस पर अब वो बताते हैं कि मैं कभी भी तुम्हारे जैसे स्पिरिचुअल रेल्म वाले पर अपनी इस पावर का यूज नहीं करना चाहता था, लेकिन अब कोई नहीं, तुमने मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा दिला दिया है, इसलिए अब मैं तुम पर ये अपनी थाउजेंड लाइटनिंग फिस्ट का यूज करूंगा। चैन निंगलोंग की बॉडी से ऐसा प्रेशर निकल रहा था कि वहां पर खड़े लोग भी सही से खड़े नहीं हो पा रहे थे, जिसके बाद वो जियान चैन के टुकड़े टुकड़े करने के लिए अपनी थाउजेंड लाइटनिंग फिस्ट का यूज करते हुए उसकी तरफ बढ़ जाते हैं। उनके अटैक को आता हुआ देखकर जियान चैन सही वक्त आने पर ट्रैंकिल कोटिस स्क्रप्चर के एक स्पेशल टेक्निक का यूज करता है, जिसकी वजह से उसके चारों ओर एक वोर्टेक्स क्रिएट हो जाता है और वो वहां से टेलीपोर्ट हो जाता है। जियान चैन के टेलीपोर्ट होने के अगले ही पल चैन निंगलोंग का अटैक वहां आकर लगता है, जिसकी वजह से वहां एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिस ब्लास्ट को देखकर सभी लोग सहर जाते हैं और सभी की सांसें अटक जाती हैं। वहीं इस धमाके और इस धुएं को देखकर चैन निंगलोंग को लगता है कि उन्होंने अपना काम कर दिया, जियान चैन फाइनली खत्म हो चुका है, इसीलिए वो जोर जोर से हंसने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि जहां पर जियान चैन की स्वॉर्ड गिरी थी वहां पर एक वोर्टेक्स ओपन होने लगता है और अगले ही पल चैन निंगलोंग की गर्दन पर एक स्वॉर्ड चलती है, जिसकी वजह से उसकी गर्दन कट जाती है और वो तड़पने लगता है। जिस पर जियान चैन उसे डिसअपॉइंट करने के लिए उससे माफी मांगता है तो वो पूछता है कि आखिर तुम सर्वाइव कैसे कर पाए, जिस पर जियान चैन उसे बताता है कि उसके पास अपने खुद के तरीके हैं जिसे उसे जानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जिसके बाद वो उसे एक सलाह देता है कि जब तुम अगले जन्म में पैदा हो तो एक बात याद रखना कि फाइट से पहले हमेशा ही अपने पास एक ट्रम्प कार्ड रखो ताकि तुम कभी भी हार ना सको। जियान चैन की इस बात को सुनने के बाद चैन निंगलोंग अपना वहीं दम तोड़ देता है और उसका चैप्टर वहीं क्लोज हो जाता है। इधर ग्रैंड कमांडर और लॉर्ड जाओ भी एक दूसरे से फाइट कर रहे थे, तभी उन दोनों के बीच एक ब्लास्ट होता है जिसकी वजह से वो दोनों ही पीछे हो जाते हैं और लॉर्ड जाओ की नजर सीधे जियान चैन की तरफ जाती है और वो देखते हैं कि जियान चैन ने चैन निंगलोंग को खत्म कर दिया है। ये देखकर लॉर्ड जाओ सोचने लगते हैं कि जब आर्मी लॉर्ड और गवर्नर को जियान चैन के टैलेंट के बारे में पता चलेगा तो वो उसे इस तरीके से मरने नहीं देंगे। अब जियान चैन बिल्कुल सेफ है। इधर चैन निंगलोंग की मौत को देखकर ग्रैंड कमांडर को बिल्कुल भी खुशी नहीं होती है और वो काफी निराश होते हैं। वहीं ऑडियंस का मुंह तो खुले के खुले रह जाते हैं क्योंकि जियान चैन ने अपने से ज्यादा पावरफुल इंसान को अभी भी उनके सामने मार दिया था। तभी जियान चैन ली यूनफेंग की तरफ स्वॉर्ड पॉइंट करते हुए उसे चैलेंज करता है ताकि वो एक ही बार में सारे मैटर्स को सॉल्व कर सके। ये देखते ही ग्रैंड कमांडर सीधे भागते हुए ली यूनफेंग की तरफ जाने लगते हैं ताकि वो उसे रोक सके, क्योंकि अभी भी जियान चैन ने जेनवू रेल्म के फर्स्ट ग्रेड के मास्टर को मारा था, जो कि ली यूनफेंग के लिए भी इम्पॉसिबल था क्योंकि वो स्पिरिचुअल रेल्म के नाइन्थ ग्रेड पर है। लेकिन तभी उनके सामने लॉर्ड जाओ आ जाते हैं जो कि उन्हें आगे बढ़ने से रोक देते हैं क्योंकि ये मैटर जियान चैन और ली यूनफेंग के बीच का था। रैपिडली चेंज हो रही सिचुएशन को देखकर ऑडियंस काफी ज्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो किसका साथ दें, और फाइनली वो जियानचेन का साथ देने का डिसाइड करते हैं क्योंकि जियानचेन ने हर बार उनको गलत साबित किया है। वहीं जियानचेन के चैलेंज करने पर लियुन फैंग जियानचेन से कहता है कि अपने आप को इनविंसिबल मत समझो, भले ही तुमने चैन निंगलोंग को मार दिया हो लेकिन उसके पास सच्चा मॉन्यूमेंट नहीं था। इतना कहते ही वो जंप मारते हुए सीधे हवा में आकर फ्लाई करने लगता है, जिसके साथ ही वो जियानचेन को असली जेनवू रेल्म की पावर दिखाने के लिए अपना मॉन्यूमेंट बाहर निकाल लेता है, जो कि जेनवू रेल्म का मॉन्यूमेंट होता है। उसका प्रेशर इतना ज़्यादा हाई होता है कि वहां पर ऑलरेडी कई लोग बेहोश हो चुके होते हैं और कई लोग बेहोश होने की वेटिंग लिस्ट में होते हैं। ये देखकर लॉर्ड जाओ को बिलीव नहीं होता है कि लियोन फैंग जेनवू रेल्म में ब्रेक थ्रू कर चुका है और अब वो समझ चुके थे कि अगर उन्हें जियानचेन की हेल्प करनी है तो उन्हें आर्मी लॉर्ड और गवर्नर दोनों को ही लाना पड़ेगा ताकि वो जियानचेन की हेल्प कर सकें। वहीं ग्रैंड कमांडर लियोन फैंग की पावर को देखकर काफी खुश होते हैं क्योंकि वो कुछ दिन पहले मिले थे जब वो स्पिरिचुअल रेल्म में था और अब वो जेनवू रेल्म में है। इसीलिए वो लॉर्ड जाओ से कहते हैं कि तुम चाहे जियानचेन को प्रोटेक्ट करने की कितनी भी ट्राई क्यों ना कर लो, आज उसे मरने से कोई भी नहीं बचा पाएगा। वहीं लियोन फैंग जियानचेन को अपनी जेनवू रेल्म के पावर का दिखाते हुए उसके स्पिरिचुअल रेल्म की पावर का मजाक उड़ाते हुए उसे ट्रैश बोल देता है और उसे एक चांस देता है कि अगर वो उसके सामने सौ बार नाक रगड़कर माफी मांगेगा और लास्ट में खुद को मार देगा तो वो उसकी फैमिली को उसकी डेड बॉडी वापस कर देगा। इस पर जियानचेन उसके जेनवू रेल्म के मॉन्यूमेंट को ट्रैश बोलते हुए उसकी बेकार आंखों से उसे साफ साफ देखने के लिए कहता है, तो लियोन फैंग भी आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगता है। इस पर अब जियानचेन अपनी पावर का यूज करते हुए वहां पर अपना मॉन्यूमेंट निकालने लगता है और हम देखते हैं कि उसका मॉन्यूमेंट ड्रैगन एम्परर का होता है, जो कि लियोन फैंग के मॉन्यूमेंट से काफी ज्यादा बड़ा होता है। ये देखकर लियोन फैंग की तो हवा निकल जाती है। तभी जियानचेन के मॉन्यूमेंट को पता नहीं क्या सोचता है और वो सीधे लियोन फैंग के मॉन्यूमेंट पर अटैक करते हुए उसे वहीं डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसकी वजह से लियोन फैंग इंजर्ड हो जाता है और वो सीधे जमीन पर आ गिरता है। ये देखकर वहां खड़े लोगों को बिलीव नहीं हो रहा था कि जियानचेन ने सिर्फ स्पिरिचुअल रेल्म को ब्रेक थ्रू करने के बावजूद भी इतना पावरफुल अटैक जनरेट कैसे किया। अब ये लोग ऐसा इसीलिए कह रहे थे क्योंकि इन लोगों को नहीं पता है कि जियानचेन की ओरिजिन क्या है। एक्चुअली जियानचेन डिवाइन रेल्म से बिलोंग करता है और इस समय वो जियानचेन नाम के लड़के की बॉडी में रीइंकार्नेट हुआ है, लेकिन डिवाइन रेल्म में गॉड मास्टर होने की वजह से उसका मॉन्यूमेंट ऑर्डिनरी मॉन्यूमेंट से काफी ज्यादा अलग था। अब टूटी फूटी हालत में लियोन फैंग जियानचेन से पूछता है कि आखिर तुमने मेरे जेनवू रेल्म के मॉन्यूमेंट को डिस्ट्रॉय कैसे किया, आखिर तुम हो कौन? जिसके जवाब में जियानचेन कहता है कि अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मैं कौन हूँ, फर्क तो इस बात से पड़ता है कि अब तुम मरने वाले हो। जिसके साथ ही वो उस पर अटैक कर देता है। ये देखकर लियोन फैंग की जान हलक में आ जाती है, लेकिन तभी जियानचेन के सामने कोई आ जाता है, जिसकी वजह से जियानचेन बैक मारते हुए पीछे हट जाता है और उस आदमी से उसके बारे में पूछता है, जिस पर वो आदमी अपना नाम सीटू क्वान जुन बताता है। जिसके बाद वो जियानचेन से कहते हैं कि तुम और लियोन फैंग दोनों ही ब्लू फायर सिटी में रेयर जीनियस हो, इसलिए अब तुम लोगों को अपनी फाइट यहीं रोक देनी चाहिए। उनके नाम को सुनते ही जियानचेन उनसे पूछता है कि क्या आप ब्लू फायर सिटी के मिलिट्री लीडर हैं, जिस पर वो कहते हैं कि हाँ मैं मिलिट्री लीडर हूँ, इसलिए अब तुम लोगों को यहीं फाइट करना रोक देना चाहिए। जिस पर जियानचेन को लगता है कि मिलिट्री लीडर उनके प्राइवेट मैटर के बीच में आ रहे हैं, लेकिन तभी लॉर्ड जाओ जियानचेन के पास आते हैं और उसे समझाते हैं कि तुम्हें मिलिट्री लीडर को गलत समझने की जरूरत नहीं है, और फिर उसे बताते हैं कि अगर तुमने लियोन फैंग को मार दिया तो हाओ तियान सेक्ट तुम्हारे पीछे हाथ धोकर पड़ जाएगी, और वैसे भी लॉर्ड सीटू रूल्स को स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं, अगर तुम हारते तब भी ये वही करते जो अभी कर रहे हैं। तभी लॉर्ड सेतु फिर से जियानचेन से एक फेवर करने के लिए कहते हैं, जिस पर जियानचेन पहले तो इंजर्ड लियोन फैंग की तरफ देखता है और फिर अपनी स्वॉर्ड वापस रख लेता है और कहता है कि अगर आप दोनों ही लॉर्ड यही चाहते हैं तो फिर यही ठीक है, इस बार मैं इसे छोड़ देता हूँ। ये सुनते ही लॉर्ड सेतु खुश हो जाते हैं और जियानचेन की तारीफ करने लगते हैं, जिसके साथ ही वो जियानचेन का हाथ ऊपर उठाकर उसे विनर अनाउंस कर देते हैं। जियानचेन के विनर अनाउंस होते ही सारी जनता बहुत खुशी से कूदने लगती है, क्योंकि अब सभी लोग जियानचेन के ही साथ हो चुके थे और कई लोग तो जियानचेन की शादी अपनी बेटियों से कराकर उसे अपना सन इन लॉ बना देना चाहते थे। लेकिन वो लोग जियानचेन से बात करें उससे पहले ही लॉर्ड सीतू सभी को शांत करा देते हैं, क्योंकि उन्हें अभी दो और अनाउंसमेंट करनी थी, जहां वो पहले अनाउंसमेंट में बताते हैं कि जियानचेन के साथ साथ दो और लोग सीक्रेट मैजिकल प्लेस में जाने के लिए क्वालिफाइड हो चुके हैं, जो कि कल निकलेंगे। और फिर थोड़ा सीरियस होते हुए वो सेकंड अनाउंसमेंट करते हैं, जिसमें वो ग्रैंड कमांडर जी चुनक्यू को उनके पद से बर्खास्त करने के साथ साथ दोबारा किसी और पद को न देने की बात करते हैं, क्योंकि उन्होंने ब्लू फायर आर्मी के ग्रैंड कमांडर होने के बावजूद भी मिलिट्री रेगुलेशंस और लॉ को इग्नोर कर दिया था। इन दोनों अनाउंसमेंट को सुनने के बाद तो लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, जिसके साथ ही ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। लेकिन ये वीडियो खत्म करूं उससे पहले ही मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूं। अभी तक इस सीरीज में हमें सिर्फ चार रेल्म के बारे में बताया गया है। हो सकता है कि आगे हमें कुछ और नए रेल्म के बारे में पता चले। अभी तक जो हमें रेल्म पता है उनमें से सबसे छोटा जो रेल्म होता है, जो कि नंबर वन का होता है, उसे लियान युआन रेल्म कहते हैं, जिसके बाद जेनुआन रेल्म आता है और फिर स्पिरिचुअल रेल्म, जिसके बाद अभी जेनू रेल्म आता है। और अगर आपने ये सीरीज फर्स्ट एपिसोड से देखी होगी तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि जियान चेन ने भी लियान युआन रेल्म से ही शुरुआत की थी, जिसके बाद उसने जेनुआन रेल्म को ब्रेक थ्रू किया और फिर उसने स्पिरिचुअल रेल्म को ब्रेक थ्रू किया, जहां वो भी फिफ्थ ग्रेड पर है। और अगर आपके कोई और भी डाउट रह गए हो तो प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताएं, हम कोशिश करेंगे कि आपके सारे डाउट को क्लियर कर सकें। And thanks for watching. तो जैसा कि लास्ट एपिसोड हमने देखा था कि जियान चैन ने मिलिट्री लीडर के कहने पर लियोन फैंग की जिंदगी को बख्श दिया था, जिसके बाद मिलिट्री लीडर ने जियान चैन को विनर अनाउंस कर दिया था। ये सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं, लेकिन तभी मिलिट्री लीडर सभी को शांत करा देते हैं क्योंकि उन्हें दो और बड़ी अनाउंसमेंट करनी थी, जिसमें से पहली ये होती है कि वो जियान चैन और सीतू कुइंगशन के अलावा एक और इंसान को क्वालिफाइड मानकर मैजिकल सीक्रेट प्लेस में भेजने वाले थे, जिसके तुरंत बाद वो थोड़ा सीरियस होते हुए सेकंड अनाउंसमेंट करते हैं, जिसमें वो ग्रैंड कमांडर जी चुनक्यू को उनके पद से बर्खास्त कर देते हैं और कभी कोई पोस्ट न देने की बात करते हैं, जिस पर सभी लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि वो उनके अत्याचारों से काफी ज्यादा तंग आ चुके थे। लेकिन अपनी पोस्ट जाने की वजह से जी चुनक्यू काफी ज्यादा निराश हो जाते हैं। वहीं हम लियोन फैंग को देखते हैं जो कि टूटी फूटी हालत में खुद को संभालते हुए वहां से जा रहा था, लेकिन हम देखते हैं कि उसका गुस्सा शांत नहीं हुआ था बल्कि और ज्यादा बढ़ चुका था। इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो जियान चेन से अपना बदला लेगा और उसे एक हजार बार से ज्यादा ह्यूमिलेट करेगा। इसके बाद ये सीन यहीं कट हो जाता है और फिर हमें अगले दिन मैजिकल सीक्रेट लैंड को दिखाया जाता है, जहां पर जियान चेन के अलावा सीतु कुंशन और डार्क इलेवन को भेजा गया था, जहां हम जियान चेन को देख पाते हैं जो कि वहां की हर्ब्स, फ्रूट्स और कई सारी मेडिसिन को कलेक्ट कर रहा था। और हम देखते हैं कि उसने अभी तक काफी सारी मेडिसिन को कलेक्ट भी कर लिया था, जिन्हें देखकर वो खुश होते हुए कहता है कि मैजिकल सीक्रेट लैंड तो काफी ज्यादा अच्छा है, यहाँ पर कई सारी स्पिरिचुअल ग्रास और फ्रूट्स हैं। जिसके बाद वो ब्लू फायर आर्मी का टोकन निकालते हुए जल्द से जल्द अपने साथियों के पास जाने का सोचता है, क्योंकि जैसे ही वो मैजिकल सीक्रेट लैंड में एंटर किया था तो अपने साथियों से अलग हो चुका था। लेकिन इस टोकन की हेल्प से वो उनकी लोकेशन को ट्रैक कर सकता है और उनको एक डिस्ट्रेस सिग्नल भी भेज सकता है। इसीलिए अब वो अपने सारे कलेक्ट किए गए मटेरियल्स को अपनी स्पेस रिंग में एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर वहां से जाने के लिए रेडी हो जाता है। अब जैसे ही वूजो वहां से जाने वाला होता है कि तभी वहां पर एक लड़की हेल्प हेल्प चिल्लाते हुए अपनी साथी के साथ आ जाती है और वो जियानचेन के पैरों पे गिरते हुए उससे हेल्प मांगने लगती है और उसे बताती है कि हम दोनों लीवो सिटी के नालन क्लैन से हैं और हमें यहाँ स्ट्रॉन्ग लोगों के एक ग्रुप ने घेर लिया था। उन्होंने हमारी स्पिरिचुअल हर्ब्स तो ले ली, लेकिन उसके अलावा वो मुझे मॉलेस्ट भी करना चाहते थे। जिस पर उसका साथी उसे डांटते हुए कहता है कि तुम ये क्या कर रही हो, ये लड़का तो सिर्फ स्पिरिचुअल रेल्म की फिफ्थ ग्रेड पर है, अगर तुम इससे मदद भी मांगती हो तो ये हमारी कोई हेल्प नहीं कर पाएगा। जिसके साथ ही वो उसे वहां से भागने के लिए भी कहता है, वरना वो लोग यहाँ आ जाएंगे जो लोग इनका पीछा कर रहे हैं। लेकिन हम देखते हैं कि शायद अब काफी लेट हो चुका था, क्योंकि जो लोग इनका पीछा कर रहे थे वो लोग यहाँ तक पहुंच जाते हैं और यहाँ इन्हें चारों तरफ से घेर लिया जाता है। जिस पर उस लड़की का साथी उसे ही डांटने लगता है और कहने लगता है कि ये सब तुम्हारी गलती है, अगर तुम इस लूजर के सामने हेल्प मांगने के लिए ना रुकती तो हम लोग फिर भी भाग सकते थे। जिस पर वो लड़की इस बात के लिए उससे माफी मांगती है। लेकिन अब जैसे ही लुटेरों की नजर जियानचेन पर जाती है तो उसे देखकर उन्हें लगता है कि ये काफी रिच होगा और स्पिरिचुअल रेल्म के फिफ्थ ग्रेड पर होने की वजह से ये हमारा क्या ही बिगाड़ लेगा। इसीलिए उनका जो लीडर होता है वो सीधे जियानचेन की तरफ शॉर्ट पॉइंट करते हुए कहता है कि तुम्हारे पास जो भी कुछ है वो हमें दे दो, वरना हम तुम्हें मार देंगे। इस पर जियानचेन कहता है कि हम दोनों की कोई दुश्मनी नहीं है और हम पहली बार मिले हैं, उस पर भी तुम मुझे मार देना चाहते हो। इस पर वो लुटेरे जियानचेन का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि अच्छा, अगर हम तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करें तो तुम्हें क्या डिनर खिलाएं, तुम लकी हो जो हम तुमसे जुबान से बात कर रहे हैं, वरना हम अपनी जुबान से नहीं तलवार से बात करते हैं। उनकी इस बात को सुनने के बाद जियानचेन भी ताव में आ जाता है और वो भी अपनी स्वॉर्ड निकालते हुए कहता है कि चलो देखते हैं कि आज कौन लकी है। इस पर अब वो लोग भी जियानचेन पर गुस्सा हो जाते हैं और फिर जियानचेन पर अटैक कर देते हैं बिना ये जाने कि जियानचेन से उनके लिए फाइट करना कितना ज्यादा भारी पड़ सकता है। लेकिन अब इसके लिए काफी देर हो चुकी थी और जियानचेन भी शैडो ब्लड स्लैश की मैन स्लॉटरिंग टेक्निक का यूज करते हुए उन लोगों के टुकड़े टुकड़े कर देता है, जिसे देखकर वो लड़का और लड़की दोनों ही हैरान हो जाते हैं कि जियानचेन की लेवल इतनी कम होने के बावजूद भी जियानचेन इतना पावरफुल कैसे है। इसके बाद हम फिर से जियानचेन को देखते हैं जो कि उन लुटेरों को लूट रहा था और उनके पास से उसे काफी ज्यादा ट्रेजर मिल जाता है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है कि ये लोग तो काफी ज्यादा अमीर थे। अब उसका इतना ही कहना था कि तभी उसका टोकन वाइब्रेट करने लगता है और जब वो निकाल के देखता है तो उसका टोकन ग्रीन से रेड हो चुका था, जो कि एक वार्निंग साइन होता है, जिसे देखते ही वो समझ जाता है कि उसके साथी किसी मुसीबत में है और उन्हें उसकी हेल्प चाहिए, इसीलिए वो तुरंत उनकी हेल्प करने के लिए वहां से चला जाता है। उसे यहाँ से जाता हुआ देखकर वो लड़की कहती है कि पता नहीं उस आदमी का क्या नाम था और वो कौन था, लेकिन वो बहुत ज्यादा कूल और पावरफुल था। जिस पर उसका साथी उसे उठाते हुए कहता है कि हमें फौरन जल्दी करनी होगी क्योंकि हम लेट हो रहे हैं, हमें जल्द से जल्द कॉपर एंड गोल्ड एलाउ की माइन में पहुंचना होगा, वरना मास्टर हमारा इंतजार करते करते हमसे गुस्सा हो जाएंगे। जिस पर वो लड़की भी उसके साथ जाने लगती है। लेकिन हम देखते हैं कि वो लड़का जियानचेन से कुछ ज्यादा ही जेलस हो रहा था, क्योंकि वो लड़की थोड़ा जियानचेन में इंटरेस्ट लेने लगी थी, इसीलिए वो सोचता है कि वो उसे जल्द से जल्द खत्म कर देगा, मतलब जियानचेन को। और वहीं वो लड़की भी जियानचेन से दोबारा मिलने के ख्वाब देख रही थी, जिसके कुछ देर बाद हमें माउंटेन केव को दिखाया जाता है, जहां पर सीधे को इंसान और डार्क इलेवन को कुछ लोग घेरे हुए खड़े थे और वो उन्हें सरेंडर करने के लिए भी कह रहे थे। जिस पर डार्क इलेवन उनसे पूछता है कि जब हम तुम्हें ये केव देने के लिए रेडी हैं तो तुम हमें अभी भी क्यों मारना चाहते हो। इसके अलावा सीतू को इंसान भी उन्हें धमकाते हुए कहता है कि अगर तुम लोग अभी के अभी पीछे नहीं हटे तो ये तुम्हारे लिए बुरा होगा, हमारे पास ऐसा मेथड है जिससे हम तुम्हें मार सकते हैं। इस पर ये लोग इनका मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि हमें इनके कल्टिवेशन को डिस्ट्रॉय करके इन्हें गुइयान सिटी के टी हाउस के सामने भीख मांग देने के लिए छोड़ देना चाहिए, जिससे काफी ज्यादा मजा आएगा। जिस पर तभी इन गुंडों का बॉस गुइंग, जो कि गुइयान सिटी से होता है, वो यहाँ आते हुए इन दोनों से कहता है कि तुम्हें अगर ब्लेम करना है तो अपने बैड लक को करो, क्योंकि ये कॉपर एंड गोल्ड एलॉय की माइन बहुत ही ज्यादा प्रीशियस है और इसे सीक्रेट बनाए रखने के लिए हमें तुम्हें मारना होगा। उसकी इस बात को सुनकर डार्क इलेवन और सीतु कुंशन ये कहते हुए उस पर अटैक कर देते हैं कि अगर हमें मरना ही है तो हम तुम सबको साथ लेकर मरेंगे। लेकिन कोई इनकी पावर इन दोनों से ज्यादा होने की वजह से वो अपनी डबल स्नेक टेक्निक का यूज करते हुए इजीली इन दोनों को पकड़ लेता है, जिसकी वजह से इन दोनों की मूवमेंट्स ब्लॉक हो जाती हैं। ये देखकर कोई इनके सभी साथी इन दोनों को मारने के लिए इन पर अटैक कर देते हैं, लेकिन ये लोग इन दोनों को कुछ कर पाए उससे पहले ही वहां पर उड़ते हुए जियानचेन आ जाता है, जो कि आते ही सीधे एक पर अटैक करते हुए उसे वहीं खत्म कर देता है और फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक करके सभी को मारना स्टार्ट कर देता है और जल्दी वो आखिरी वाले के पास ही पहुंच जाता है और पीछे से उसका सिर पकड़ते हुए कहता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुमने क्या सोचा तुम सीक्रेटली यहाँ से निकलने की कोशिश करोगे और मैं तुम्हें जाने दूंगा। जिसके कहते ही वो उसकी जिंदगी को वहीं खत्म कर देता है। अब जियानचेन को अपने सामने देखकर ये दोनों चैन की सांस लेते हैं और उससे कहते हैं कि फाइनली तुम आ गए। तो जियानचेन सबसे पहले इन्हें क्वीन की डबल स्नेक टेक्निक से आजाद कराता है और इनसे पूछता है कि अच्छा हुआ मैं टाइम से आ गया, क्या तुम लोग ठीक हो? जिस पर ये लोग खुद को लगभग ठीक बताते हैं। वहीं पीछे खड़ा हुआ क्वीन जब ये देखता है कि जियानचेन ने एक ही अटैक से उसके कई सारे लोगों को मौत के घाट उतार दिया है तो ये देखकर समझ जाता है कि वो जियानचेन के बराबर का नहीं है। इसीलिए वो कॉपर एंड गोल्ड एलॉय की पावर का यूज करते हुए एक एरे बनाने का सोचता है और फिर तुरंत अपने लोगों से एरे की आंख में गोल्ड एलॉय और कॉपर को डालने के लिए कहता है। तो उसके लोग भी कॉपर एंड गोल्ड एलॉय को एरे की आंख यानी कि एरे के बीचों बीच रख देते हैं, जिस पर अब क्वीन भी absolute defence big turtle shell array का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से उसके चारों ओर एक मजबूत शील्ड क्रिएट हो जाती है। इसीलिए वो खुश होते हुए अपने साथी को बताता है कि इस कॉपर एंड गोल्ड एलॉय की पावर से बनी हुई शील्ड को कोई सिक्स ग्रेड का जिनवू रेल्म का मास्टर भी तोड़ नहीं सकता है, जिस पर उसके चमचे भी इस बात के लिए उसकी तारीफ करने लगते हैं। वहीं क्वीन के इस टर्टल शेल एरे को देखने के बाद डार्क इलेवन कहता है कि ये तो बहुत ज्यादा पावरफुल एरे है, जिस पर सीतु कुंशन कहता है कि शायद ये जियानचेन के लिए ज्यादा पावरफुल नहीं होगा। जिस पर अब जियानचेन भी अपनी स्वॉर्ड को जमीन में गड़ाते हुए क्वीन से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं इस डिफेंस को तोड़ नहीं सकता हूँ, जिस पर वो हंसते हुए कहता है कि तुम कभी भी नहीं तोड़ पाओगे। इस पर अब जियानचेन उसे हकीकत से रूबरू कराने के लिए ट्रैंकिल कुटिस स्क्रप्चर का यूज करने लगता है और देखते देखते क्वीन के टर्टल शेल एरे के ऊपर जियानचेन का ब्लैक होल रेडी हो जाता है, जिसकी पावर बहुत ज्यादा होती है। ये देखकर उन लोगों की हवा निकल जाती है। तभी जियानचेन अपने ब्लैक होल की पावर का यूज करते हुए उनके टर्टल शेल एरे को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से एरे के अंदर जो भी होते हैं वो सभी लोग इंजर्ड हो जाते हैं। जिसके बाद जियानचेन क्वीन के पास जाता है और उसके सिर पे पैर रखते हुए कहता है कि तुम तो बहुत ज्यादा वीक हो, तुम तो एक सेकंड भी मेरी पावर को होल्ड बैक नहीं कर पाए। जियानचेन की पावर को देखकर और उसे इतना ज्यादा करीब देखकर क्वीन की फट जाती है, इसलिए वो उससे माफी मांगते हुए कहने लगता है कि मैं मानता हूँ कि मैं बहुत ज्यादा लालची और बहुत ज्यादा बेवकूफ हूँ, मैं मरना भी डिजर्व करता हूँ, लेकिन प्लीज हमें एक चांस दीजिए ताकि हम जिंदा रह सकें। मेरे पास एक ट्रेजर मैप है जो कि मैजिकल सीक्रेट लैंड का है और मुझे लगता है कि वो आपको पसंद आएगा। ये बात सुनकर वो उसे छोड़ देता है और कहता है कि चलो देखते हैं कि तुम्हारा ट्रेजर मैप मुझे पसंद आता है या नहीं। जिस पर अब क्वीन भी अपने पास से उस ट्रेजर मैप को निकाल कर जियानचेन को दे देता है और कहता है कि आपको ट्रेजर पाने के लिए माइनिंग करनी होगी और माइनिंग के लिए मैन पावर बहुत ज्यादा जरूरी होता है, हम आपकी इसमें हेल्प करेंगे, हम आपके सर्वेंट बन के रहेंगे, प्लीज हमें माफ कर दीजिए। क्वीन के बदलते हुए रंगों को देखकर इन दोनों के एक्सप्रेशन कुछ ऐसे होते हैं, क्योंकि क्वीन कुछ देर पहले इन दोनों को मार देना चाहता था। खैर क्वीन से मैप लेने के बाद जियानचेन उससे कहता है कि तुम्हारा मैप जितना ज्यादा वैल्यूएबल होगा तुम्हारी जिंदगी बचने के चांसेस उतने ही ज्यादा बढ़ जाएंगे। इसके बाद जैसे ही जियान चैन मैप को देखता है तो उसे वहां पर martial spirit, ancient soul sect, soul eating beast, इन सब के बारे में पता चलता है, जिनके बारे में जानकर जियान चैन समझ जाता है कि उसे यहाँ पर हाई ग्रेड मार्शल स्पिरिट के अलावा सोल ईटिंग बीस्ट भी मिल जाएंगे, जो कि उसकी कल्टीवेशन में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट ला देंगे। इसीलिए अब जियान चैन कुइंग से कहता है कि तुम्हारा ट्रेजर मैप तो काफी अच्छा है, मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, मैं तुम्हारे ऊपर सील लगाकर तुम्हें माइनिंग करने के लिए छोड़ दूंगा। जिस पर ये लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और एक दूसरे को गले लगा लगा के रोने लगते हैं, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी के साथ ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में हमें copper and gold alloy mine के आउटसाइड का दिखाया जाता है, यानी कि इस केव के बाहर दिखाया जाता है, जहां पर वही दोनों लड़का लड़की आए होते हैं जिसे जियान चैन ने कुछ देर पहले बचाया था। और वो लड़का उस लड़की को बताता है कि कुइंग ने उन दोनों को यहीं बुलाया था, जितनी जल्दी वो अंदर जाएंगे उतनी जल्दी वो ज्यादा सेफ हो जाएंगे। जिस पर वो लड़की उसके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है, लेकिन अभी भी उसके मन में जियान चैन ही घूम रहा था क्योंकि वो उसे दोबारा मिलना चाहती थी ताकि वो उसे कम से कम thank you तो बोल सके। वो लड़का उसे जियान चैन के बारे में भूल जाने के लिए कहता है और बताता है कि सीक्रेट लैंड में उस लड़के से भी कई गुना पावरफुल हो गए और वो लड़का अभी तक मर भी चुका होगा। जिस पर सामने ही एंट्रेंस पर खड़ा जियान चैन उससे पूछता है कि कौन मर चुका होगा। जियान चैन की आवाज को सुनकर और उसे अपने सामने देखकर ये दोनों ही हैरान हो जाते हैं और वो लड़की अपने साथ वाले लड़के से हाथ छुड़ाकर सीधे जियान चैन की तरफ भागने लगती है। भले ही वो लड़का उसे रोकता रहता है लेकिन वो लड़की नहीं रुकती है और सीधे जियान चैन की तरफ चली जाती है, जिस पर उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। अब जियान चैन के पास जाकर वो लड़की खुश होते हुए बड़ी मासूमियत से जियान चैन से कहती है कि सर मुझे नहीं लगा था कि मैं तो आपसे दोबारा मिल पाऊंगी, आपसे दोबारा मिलकर मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई। जिस पर जियान चैन थोड़ा हिचकिचाते हुए उसे पूछता है वेल तुम यहाँ कर क्या रही हो। तो वो लड़की अपने साथ वाले लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहती है कि हम यहाँ इसके भाई को इनको ज्वाइन करने के लिए आए हैं। इस पर जियान चैन समझ जाता है कि ये लड़का भी अपने भाई की तरह ही एरोगेंट होगा और हम देखते हैं कि लड़का वाकई अपने भाई से भी ज्यादा एरोगेंट होता है और वो एरोगेंटली अपना इंट्रोडक्शन देते हुए कहता है कि मेरा नाम कोई संग है और मैं कोई का छोटा भाई हूँ, ये केव और ये जगह मेरे बड़े भाई को ही बिलोंग करती है। इसके साथ ही ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जियान चेन ने कॉपर एंड गोल्ड एलॉय की माइन पर पूरी तरीके से कब्जा कर लिया था और कोई कुइंग को भी अपना गुलाम बना लिया था। इसके कुछ देर बाद वहां पर कुइंग का छोटा भाई कोई सना जाता है, जो कि वही होता है जिसे जियान चेन ने कुछ देर पहले कुछ बैंडिट से बचाया था। और उसी के साथ वो लड़की भी होती है जो कि जियान चेन से हेल्प मांग रही थी और वो जियान चेन की हेल्प के लिए उसे thank you बोलना चाहती थी, लेकिन जियान चेन उससे बिना thank you सुने ही वहां चला गया था। और जैसे ही अब जियान चेन को अपने सामने देखती है तो वो भागते हुए जियान चेन की तरफ जाने लगती है, जिस पर उसका साथी उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं सुनती है और वो जियान चेन की तरफ पहुंच जाती है। वहां जाकर बड़ी मासूमियत से उसे thank you कहती है और कहती है कि मुझे नहीं पता था कि मैं आपसे दोबारा मिल जाऊंगी। जिस पर जब जियान चेन उनसे पूछता है कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, तो वो लड़की अपने साथी की तरफ इशारा करते हुए कहती है कि हम इसके बड़े भाई को यिंग को ज्वाइन करने के लिए आए हैं। उसे देखकर जियान चेन समझ जाता है कि ये भी अपने भाई की तरह ही एरोगेंट होगा और निकलता भी ऐसा ही है, वो अपने भाई से भी ज्यादा एरोगेंट होता है। और वो जियान चेन को thank you कहने की जगह अपनी बड़ाइयाँ करने लगता है और कहता है कि मैं क्वीन का छोटा भाई कोई संग हूँ। और फिर पता नहीं क्या सोचकर जियानचेन से कहता है कि तुम दिखने में तो बिल्कुल भी वीक नहीं हो, इसीलिए तुम्हें हमारा गार्ड बन जाना चाहिए। हम लोग तुम्हें काफी सारा कॉपर एंड गोल्ड एलॉय देंगे और तुम अमीर हो जाओगे। उसकी बात को सुनकर जियानचेन मुस्कुराता है और उसे गोल्ड एलॉय दिखाते हुए कहता है कि क्या वाकई में ये और इतना ज्यादा प्रीशियस होता है, मेरे पास भी कुछ पड़े हुए हैं। अब कोई सन को तो पता नहीं था कि सारी माइन ही जियानचेन ने अपने अंडर में ले ली थी, इसीलिए वो सीधे जियानचेन पर इल्जाम लगाते हुए कहता है कि जरूर मेरा भाई जब माइनिंग कर रहा होगा तो तुमने ये सब चुरा लिया होगा, तुम एक नंबर के चोर हो, ये सब वापस कर दो, अगर मेरे भाई को पता लगा तो वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। जिस पर ये लड़की जिसे यहाँ पर लिंग कहकर संबोधित किया गया है वो जियानचेन का डिफेंस करती हुई कहती है कि मुझे नहीं लगता है कि ये इस टाइप का इंसान होगा, इसीलिए तुम इन पर इल्जाम लगाना बंद करो। जिस पर कोई सन उससे कहता है कि तुम पागल मत बनो, तुम अभी बहुत छोटी हो, तुम्हें नहीं पता है कि इस दुनिया में कितनी ज्यादा डेंजरस चीजें हैं, इसने जरूर तुम्हारी जान किसी मोटिव के लिए बचाई होगी। तुम अभी मुझ पर बिलीव नहीं कर रही हो, लेकिन जैसे ही माइन से मेरा भाई बाहर आएगा तो हम मिलकर इसे इंटरोगेट करेंगे और तुम इसका असली कलर देख पाओगी। उसकी इन बातों को सुनने के बाद जियानचेन मुस्कुराते हुए उससे कहता है कि मैंने तुम्हारी जान बचाई और फिर भी तुम मेरी इतनी बुरी तरीके से बेइज्जती कर रहे हो। लेकिन अब तक उसकी बातों ने जियानचेन को काफी ज्यादा गुस्सा दिला दिया था, इसलिए जियानचेन अपनी स्वॉर्ड निकालते हुए कहता है कि वैसे तुमने एक बात जरूर सही कही है, इस दुनिया में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो काफी डेंजरस होती हैं। जियानचेन को स्वॉर्ड निकालता हुआ देखकर कोइसन घर आ जाता है और अपने भाई की धमकी देते हुए कहता है कि अगर तुमने मुझे टच करने की कोशिश की तो मेरा भाई तुम्हें नहीं छोड़ेगा। जिस पर तभी वहां पर क्वीइंग भी आ जाता है जो कि जियानचेन के लिए concentrate copper and gold alloy लाया था और वो खुश होते हुए जियानचेन को बताता है कि ये कॉन्सेंट्रेटेड मटेरियल बहुत ज्यादा वैल्यूएबल होता है। वो ज्यादा वैल्यूएबल आइटम इसीलिए दे रहा था ताकि जियानचेन खुश हो जाए और जल्द से जल्द उन्हें रिलीज कर दे। अब जैसे ही कोई संग कोई इनको देखता है तो भागते हुए उसके पास जाता है और उसको सारी राम कहानी बता देता है, जिसके बाद हमें वहां पर किसी के पिटने की आवाज सुनाई देती है और हम देखते हैं कि कोई वहां पर पिटा हुआ पड़ा था और वो अपने भाई से पूछता है कि भाई आपने ऐसा क्यों किया। लेकिन हम देखते हैं कि कोई तो जियानचेन की खिदमत करने में लगा हुआ था और उससे माफी मांगते हुए कहता है कि प्लीज आप गुस्सा मत होना, इस कॉपर एंड गोल्ड एलॉय के मालिक आप ही हैं। ये देखिए अब हमारे पास पहले से भी ज्यादा वैल्यूएबल कॉन्सेंट्रेटेड आइटम है जो कि बस आपके इशारा करते ही सारा का सारा यहाँ लाकर रख दिया जाएगा। अब कोई को जियानचेन के कदमों में गिरा हुआ देखकर और उसके लिए काम करता हुआ देखकर लिंग बहुत ज्यादा हैरान होती है, क्योंकि कोई अपनी सिटी में काफी ज्यादा फेमस है और कोईसन को भी ये देखकर अपनी आंखों में बिलीव नहीं हो रहा था कि उसका महान भाई जिसे वो बहुत ज्यादा पावरफुल समझता है वो किसी के सामने गिड़गिड़ा रहा है। तभी जियानचेन कोई से कहता है कि मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हें मारने वाला हूँ, बावजूद इसके मैंने तुम्हें छोड़ दिया, लेकिन कुछ देर पहले ही मैंने तुम्हारे भाई की जान बचाई थी, बावजूद इसके इसने मुझे अपनी एनिमी की तरह ट्रीट किया, तो मुझे इसके साथ क्या करना चाहिए। इस पर क्वीन कहता है कि मैं आपकी बात समझ गया, मैं आपको ऐसा आंसर दूंगा जिससे आप सेटिस्फाई हो जाएंगे। इतना कहते ही वो अपने भाई की तरफ बढ़ने लगता है, जिस पर वो पूछता है कि आप क्या करना चाहते हैं। जिस पर क्वीन कहता है कि कोई सन तुम फिक्र मत करो, तुम्हारे मरने के बाद मैं तुम्हारी बीवी और तुम्हारे बच्चे का ख्याल अच्छी तरीके से रखूंगा। अपने भाई से ये बात सुनकर कोई के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वो कहता है कि प्लीज आप ऐसा मत कीजिए, मैं आपका भाई हूँ। तो कोई उस पर डेडली अटैक करते हुए कहता है कि इस बात के लिए तुम्हें खुद को ब्लेम करना चाहिए क्योंकि तुमने उसे ऑफेंड किया है जिसे तुम्हें ऑफेंड नहीं करना चाहिए था। इसके साथ ही कोई अपने भाई कोई की जान अपने हाथों से ही ले लेता है, जो कि इतना ब्रूटल होता है कि लिंग को तो ये सब देखा ही नहीं जा रहा था, इसलिए वो अपना चेहरा दूसरी तरफ घुमा लेती है और सोचती है कि कोई सन तो कोई का छोटा भाई था, बावजूद इसके वो ऐसा कैसे कर सकता है। और जियानचेन भी ये देखकर समझ जाता है कि कोई अपनी जान बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, इसलिए वो सोचता है कि उसका काम होते ही वो इसे खत्म कर देगा। तभी कोई जियान चेन से पूछता है कि क्या आपको ये सब देखकर खुशी मिली, जिस पर जियान चेन उसे इस बात का कोई जवाब नहीं देता है और डार्क इलेवन और क्वीन सेतु को बुलाने के लिए कहता है, जिस पर क्वीन भी इन दोनों को बुलाने के लिए चला जाता है और कुछ ही देर में डार्क इलेवन और क्वीन सेतु दोनों ही बाहर आ जाते हैं, जिस पर जियान चेन उन्हें बताता है कि उसे इमीडिएटली किसी इंपॉर्टेंट काम के लिए एंशिएंट सोल सेक्ट जाना पड़ रहा है और हो सकता है कि मैं लेट भी हो जाऊं, इसलिए मैं यहाँ नहीं आ पाऊंगा। जिसके साथ ही वो उन्हें बताता है कि गुइया सिटी के जितने भी लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं उन सबको मैंने सोल कंट्रोलिंग स्पेल से मैनिपुलेट किया है और मैं वो स्पेल तुम लोगों को बता दूंगा जिससे तुम इन लोगों को अच्छी तरीके से कंट्रोल कर पाओगे। इसी के साथ वो उन्हें एक वार्निंग भी देता है कि जैसे ही तुम्हारा काम हो जाए वैसे ही तुम कोई इनको खत्म कर देना, क्योंकि वो एकदम रूथलेस है और किसी भी पल अपना रंग बदल सकता है। जिस पर ये दोनों ही उसे यकीन दिलाते हैं कि वो सारा काम यहाँ का अच्छे तरीके से देख लेंगे, इसीलिए वो बेफिक्र होकर अपने काम के लिए जा सकता है। तो जियान चेन भी वहां से एंशिएंट सोल सेक्ट की तरफ तुरंत निकल जाता है। अब अगले सीन में हमें एंशिएंट सोल सेक्ट में वहां के रेलिक्स दिखाए जाते हैं, लेकिन वहां पर एक मिस्टीरियस एरे होने की वजह से कोई भी इंसान आगे नहीं बढ़ पा रहा था। तभी वहां पर एक आदमी और आ जाता है जो कि उन लोगों का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि मुझे तो लगा था कि सब लोग अंदर चले गए होंगे, लेकिन यहाँ तो तुम लोग अभी तक खड़े हो, तुम दोनों का तो जल्दी आना भी बेकार रहा। इस आदमी का नाम माउली होता है जो कि लीहुओ सिटी से होता है, जिस पर ये लेडी जिसका नाम लीहान होता है और ये आयरन वुल्फ सिटी से होती है, वो कहती है कि अगर हम अंदर नहीं जा पाए तो क्या हुआ, तुम भी तो इस एरे को नहीं तोड़ पाओगे, इसका मतलब है कि हम में से कोई भी मार्शल स्पिरिट में अंदर एंटर नहीं कर पाएगा। तो रेड ब्लड सिटी से आया हुआ ये आदमी जिसका नाम मिंकुन होता है वो माउली और लीहान से कहता है कि हमें एक साथ मिलकर कॉपरेट करना चाहिए ताकि हम इस एरे को ब्रेक कर सकें, वरना हमारे सारे एफर्ट्स बेकार चले जाएंगे। जिस पर तभी वहां पर जियान चेन भी आ जाता है जो इतने सारे लोगों को देखकर कहता है कि यहाँ पर तो पहले से ही कई लोग जमा हो चुके हैं, और फिर मुस्कुराते हुए उस एरे की तरफ बढ़ने लगता है। जियान चेन को एरे की तरफ बढ़ता हुआ देखकर लोग एक दूसरे से पूछने लगते हैं कि क्या कोई इसे जानता है। अब किसी को नाम तो नहीं पता था, लेकिन जियान चेन को देखने से उन्हें उसका ग्रेड पता लग रहा था, इसलिए वो उसका मजाक उड़ाते हुए कहने लगते हैं कि ये तो स्पिरिचुअल रेल्म के फिफ्थ ग्रेड पर है, इसे क्या लगता है कि ये इस एरे को हटा देगा, लगता है ये भी यहाँ सिर्फ इसी के लिए आया है ताकि इसे भी कुछ बचा कुचा ट्रेजर मिल जाए। लेकिन जियान चेन इन लोगों की बातों पर ध्यान न देते हुए सीधे एरे के पास चला जाता है और एरे को देखकर ही उसे पहचान जाता है कि ये तो seven star mountain ceiling array है जिसे वो इजीली क्रैक कर सकता है। अब वो ऐसा इसीलिए कह रहा था क्योंकि उसने सेवन स्टार रोटेशन एरे में महारत हासिल कर रखी थी और ये भी एक सेवन स्टार रोटेशन एरे का ही पार्ट था, इसलिए अब जियान चेन ज्यादा देरी ना करते हुए seven star mountain ceiling array को हटाने लगता है। ये देखकर वहां खड़े लोग उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और लीहान भी उससे कहती है कि यहाँ पर कई सारे रैट्स हैं जो चले आते हैं मुंह उठा के मरने के लिए, पता नहीं लोगों को जिंदा रहने से क्या प्रॉब्लम है। लेकिन हम देखते हैं कि मिनकुन एकदम साइलेंस होकर खड़ा हुआ था और वो देखना चाहता था कि आखिर ये लड़का क्या कर सकता है, क्योंकि उसे पता था कि ये लड़का एकदम शांत दिख रहा है लेकिन इसका कल्टीवेशन भले ही लो है, हो सकता है कि इसके पास कोई ट्रिक हो जिसकी वजह से ये कामयाब हो जाए, इसीलिए वो बस चुपचाप खड़े होकर देख रहा था। लेकिन हम देखते हैं कि माउली को तो कुछ ज्यादा खुजली हो रही थी, इसलिए वो जियान चेन के पास आते हुए कहता है कि बच्चे तुम्हारे पास सिर्फ तीन सेकंड है, अगर तुमने ये एरे डिसअपीयर कर दिया तो ठीक है, वरना मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। जिस पर लिहान गिनती शुरू कर देती है और कहती है थ्री, और लोग कहते हैं टू, जिसके साथ ही माउली कहता है कि वन, और फिर उस पर अटैक कर देता है। लेकिन हम देखते हैं कि उसके अटैक करते ही जियान चैन अपना काम खत्म कर लेता है, जिस पर जियान चैन सोचता है कि मैंने जितना एक्सपेक्ट किया था ये एरे तो उससे थोड़ा ज्यादा स्ट्रॉन्ग निकला, इसीलिए मेरे लिए तीन सेकंड खा गया। लेकिन अब जैसे ही माउली अपने वेपन से जियान चैन पर अटैक करता है तो हम देखते हैं कि उसका अटैक जियान चैन को ना लग के सीधे जमीन में लगता है और वो देखता है कि जियान चैन तो वहाँ है ही नहीं। उसे समझ में नहीं आता है कि आखिर अभी भी हुआ क्या, इसीलिए वो चारों ओर देख देख के जियान चैन को ढूंढने लगता है और पूछता है कि आखिर वो लड़का कहाँ गायब हो गया। तो लिहान कहती है कि वो लड़का इजीली एरे में एंटर कर गया, लगता है उसके पास कोई स्पेशल ट्रेजर है या फिर वो सच में एक एरे मास्टर है। जिस पर मिंगकुन उसे ये बातें छोड़कर सीधे अंदर जाने की तैयारी करने के लिए कहता है, क्योंकि अंदर फिफ्थ ग्रेड के ग्रीन मार्शल स्पिरिट रखे हुए हैं। तो इस पर माउली मिनकुन और लिहान से कहता है कि अगर हमें अंदर जाना है तो हमें अपने झगड़ों को भुलाकर एक साथ आना होगा और अपनी ज्वाइंट फोर्सेस से इस एरे को ब्रेक करना होगा। जिस पर अब लिहान और मिंगुंग भी इस बात के लिए रेडी हो जाते हैं और एक एक करके अपनी अपनी पावर्स का यूज करने लगते हैं। इतना ही नहीं, वो लोग अपने साथ लाए हुए अपने क्लैन के लोगों से भी उनकी हेल्प करने के लिए कहते हैं, जिस पर उनके ऑर्डर फॉलो करते हुए उनके लोग भी अपनी पावर्स का यूज करते हुए उस एरे को डिस्ट्रॉय करने में लग जाते हैं। वहीं हम जियान चेन को देखते हैं जो कि बहुत तेजी से अंदर की तरफ जा रहा था और जब वो देखता है कि उस एरे पर काफी सारे अटैक हो रहे हैं तो वो समझ जाता है कि एरे बस कुछ ही देर का मेहमान है, इसीलिए वो अपनी स्पीड और तेज कर देता है ताकि वो जल्द से जल्द मार्शल स्पीड्स को ढूंढ सके। और फिर कुछ ही देर में वो उस जगह भी पहुंच जाता है जहां पर फिफ्थ ग्रेड की ग्रीन मार्शल स्पीड रखी हुई थी, जिसे देखकर जियान चेन कहता है कि एंशिएंट सोल सेक्ट वाले तो बहुत ज्यादा इविल थे, इन्होंने ब्लड पूल बनाने के लिए काउंटलेस ह्यूमन सोल्स को रिफाइन किया ताकि इसके अंदर मार्शल स्पिरिट्स अच्छे से इवॉल्व हो सकें, बट अनफॉर्चुनेटली वो सभी इसमें फेल हो गए और खुद ही मारे गए। ये बात जियान चेन वहां पड़े ह्यूमंस और बीस्ट के स्केलेटन्स को देखकर बोल रहा था, लेकिन ये सब बातें इस टाइम पर बिल्कुल भी मैटर नहीं करती हैं, इसीलिए वो एक fifth grade green martial spirit लेने के लिए आगे बढ़ जाता है ताकि वो उसे डिवोर करके अपनी मार्शल स्पिरिट को अपग्रेड करके फोर्थ ग्रेड की रेड मार्शल स्पिरिट में कन्वर्ट कर सके। लेकिन वो कुछ भी कर पाता उससे पहले ही वहां पर माउली आ जाता है जो सीधे आते ही जियान चेन पर अटैक कर देता है। ये देखकर जियान चेन भी अपनी फिस्ट का यूज करते हुए उसके वेपन को वहीं ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से जियान चैन माउली के अटैक से इजीली बच जाता है। जिस पर माउली उसे कहता है कि बच्चे मैंने तुम्हें कुछ ज्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर दिया। तो वहां पर लिहान भी आते हुए माउली का मजाक उड़ाती है और कहती है कि तुम एक fifth grade of spiritual realm के लूजर से हार गए। जिस पर मिंगकुन भी वहां आते हुए लिहान को समझाता है कि माउली के ब्लेड बहुत ज्यादा पावरफुल हैं, इसके बावजूद भी इस लड़के ने अपने फिस्ट का यूज करते हुए इन ब्लेड को ब्लॉक ही नहीं किया बल्कि उसे जरा भी चोट नहीं पहुंची है। इसका मतलब है कि हमें उसे बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। इस पर माउली कहता है कि ये चाहे कितना भी पावरफुल क्यों ना हो, ये हमारे ज्वाइंट अटैक के सामने बिल्कुल भी नहीं टिक पाएगा, इसलिए डरने की कोई जरूरत नहीं है। अब उसकी बात को सुनकर जियान चेन अपनी स्वॉर्ड निकालते हुए कहता है कि लगता है कि मुझे मार्शल स्पिरिट तब तक नहीं मिलेगी जब तक कि मैं तुम लोगों को खत्म नहीं कर देता हूँ। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड हमने देखा था कि Jian Chen ancient soul sect पहुंच जाता है, जहां रेलिक्स के बाहर माउली, ली हान और मिंगुन खड़े होते हैं, लेकिन जियान चैन उन सब पर ध्यान न देते हुए सीधे वहां पर लगे seven star mountain ceiling array को ब्रेक करते हुए अंदर चला जाता है, जिस पर अब पहले से वहां खड़े हुए माउली, ली हान, मिंगकुन भी अपनी अपनी पावर्स को मर्ज करके उस एरे को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और जियान चैन के पीछे पीछे उस जगह आ जाते हैं और माउली जियान चैन पर अटैक करते हुए उसे fifth grade green martial spirit लेने से भी रोक देता है। लेकिन माउली के अटैक जियानचेन पर जरा भी कारगर नहीं होते हैं, क्योंकि जियानचेन उनके अटैक को इजीली ब्लॉक कर लेता है, जिस पर लिहान माउली का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि तुम तो स्पिरिचुअल रेल्म के फिफ्थ ग्रेड के लड़के से भी हार गए, तुम तो सबसे बड़े लूजर हो। जिस पर मिंकुन उसे याद दिलाता है कि ये लड़का अकेले ही बाहर लगे एरे को बिना तोड़े हुए अंदर आ गया, यानी कि इसकी पावर बहुत ज्यादा है, इसलिए हमें बिल्कुल भी केयरलेस होने की जरूरत नहीं है। लेकिन इस पर माउली हंसते हुए कहता है कि तुम्हें इतना ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, हमारे ज्वाइंट अटैक के सामने ये लड़का कुछ भी नहीं कर पाएगा। उसकी बात सुनकर जियानचेन अपनी स्वॉर्ड निकालते हुए कहता है कि लगता है कि मुझे मार्शल स्पिरिट लेने के लिए तुम लोगों को भी सबक सिखाना पड़ेगा। तो माउली जियानचेन से कहता है कि तुम ये मत सोचो कि तुमने मेरा अटैक रोक लिया इसलिए तुम इनविंसिबल हो। और लिहान भी जियानचेन को एडवाइस देती है कि तुम्हारी स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा नहीं है कि तुम हमें हरा सको, इसलिए अच्छा ये होगा कि तुम हमारी टॉर्चर से बचने के लिए खुद को खत्म कर लो, यही तुम्हारे लिए अच्छा होगा। इस पर जियानचेन मुस्कुराते हुए कहता है कि वो तो देखा जाएगा कि कौन किसे टॉर्चर करता है। जिसके साथ ही जियानचेन हमें बताता है कि यहाँ पर ब्लड पूल होने की वजह से वो अपनी डिमोनिक कल्टीवेशन मेथड को यूज कर सकता है, जो कि उसने डीमन एम्परर को मारने के बाद हासिल की थी। इसलिए अब जियानचेन और ज्यादा देर न करते हुए अपनी स्वॉर्ड में अपना ब्लड लगाते हुए ब्लड इन नीदर फार्मूला में से hundred thousand silent souls technique का यूज करने लगता है, जो कि एक डिमोनिक टेक्निक होती है, जिसे देखने के बाद तो इन तीनों के पसीने छूट जाते हैं, क्योंकि उन्होंने भी नहीं सोचा था कि जियानचेन इतनी डेंजरस टेक्निक का यूज करने लगेगा। और हम देखते हैं कि जियानचेन के इस टेक्निक का यूज करने की वजह से वहां पर जो ब्लड पूल होता है उसमें सारा ब्लड उठकर इन लोगों के आसपास छा जाता है, जिसकी वजह से ये लोग एक अलग ही स्पेस में पहुंच जाते हैं। जिसे देखकर लिहान कहती है कि लड़का स्पिरिचुअल रेल्म के फिफ्थ ग्रेड पर नहीं हो सकता है, ये जरूर किसी ट्रिक का यूज कर रहा है। तभी जियानचेन उससे कहता है कि तुम्हें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, ये सब अभी खत्म नहीं हुआ है। जिसके साथ ही वो night walks of the ten thousand skulls का यूज कर देता है, जिसकी वजह से वहां ब्लड पूल में से कई सारे डीमन स्कल्स उठ उठकर इनकी तरफ आने लगते हैं। अब इतने सारे हथियारबंद स्कल्स को अपनी ओर बढ़ता हुआ देखकर इन लोगों के पसीने छूट जाते हैं और इनको बिलीव नहीं होता है कि ये लड़का इतना ज्यादा ईविल है, इसने इन लोगों को मारने के लिए इतनी डेंजरस पावर का यूज कर दिया। बट अब इनके पास फाइट करने के अलावा कोई और चारा भी नहीं था, इसीलिए ये लोग फाइट करने लगते हैं। जहां माउली अपनी फ्लेम्स का यूज कर रहा था, वहीं लीहान अपनी किक्स का यूज कर रही थी। और हम देखते हैं कि मिंगकुन अपनी पॉइजन का यूज कर रहा था, यानी कि वो एक पॉइजन मास्टर हो सकता है। लेकिन अब इन लोगों के सारे अटैक्स एकदम यूजलेस होने लगते हैं, क्योंकि इन लोगों को नहीं पता था कि जितने टाइम तक ये लोग जियानचेन के बनाए हुए स्पेशल स्पेस में रहेंगे ये स्कल्स दोबारा खड़े हो जाएंगे और ये चाहे कितना भी उन्हें डिस्ट्रॉय क्यों ना कर लें, इससे ना कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालांकि इन लोगों को ये बात कुछ देर बाद समझ में आ जाती है कि ये इनके सामने नहीं टिक पाएंगे, इसीलिए म-, लिहान चिल्लाते हुए कहती है कि लगता है कि हम लोग मरने वाले हैं, जल्दी कुछ करो। इस पर मिंगुन कहता है कि अगर हम लोग इस तरीके से फाइट करते रहेंगे तो हम लोग डेफिनेटली मारे जाएंगे, इसलिए तुम दोनों को अपनी सारी पावर्स मुझे ट्रांसफर करनी होगी, क्योंकि मैं अपना सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्लो का यूज करने वाला हूँ। तो ये दोनों उस पर ट्रस्ट करते हुए अपनी भी पावर्स को इकट्ठा करते हुए उसके अंदर ट्रांसफर कर देते हैं। और हम देखते हैं इसकी वजह से मिंगुन की पावर अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जिस वजह से मिंगुन अपने स्पिरिट डिस्ट्रॉइंग स्पीयर का यूज कर सकता था, इसीलिए वो अपने स्पिरिट डिस्ट्रॉइंग स्पीयर से सीधे जियानचेन की तरफ अटैक कर देता है। और हम देखते हैं कि उसके सामने जितने भी स्कल्स आ रहे थे उन सभी को डिस्ट्रॉय करते हुए ये अटैक सीधे जियानचेन की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे देखकर जियानचेन भी अपनी किसी स्पेशल पावर का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से ब्लड पूल का सारा ब्लड हवा में चला जाता है और वहां पर एक एम्परर सोल क्रिएट हो जाती है जो कि बिल्कुल पूरी तरीके से डेमोनिक होती है। जिससे पता चलता है कि जियानचेन ने एम्परर सोल समनिंग टेक्निक का यूज किया था जो कि ब्लडी नीदर वर्ल्ड फार्मूला से होती है। अब एम्परर सोल आते ही सीधे मिंगकुन के बनाए हुए ईगल स्पिरिट स्पीयर को पकड़ लेता है और उसे एक ही बार में डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके ऐसा करते ही ये तीनों इंजर्ड हो जाते हैं और दूर जाकर गिरते हैं और हम देखते हैं कि लीहान सीधे एक स्कल की हड्डियों पर जाकर गिरती है, जिसकी वजह से वो हड्डियां सीधे लीहान के चेस्ट के आर पार हो जाती हैं और लीहान की वहीं मौत हो जाती है। ये देखकर अब जियानचेन लोगों का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि तुम तो खुद को मोस्ट पावरफुल कह रहे थे, क्या हुआ, तुम्हारी पावर इतनी ही थी क्या? तुम तो एक नंबर के घटिया और वीक इंसान हो। खैर इन लोगों को अभी तक जियानचेन की पावर का अंदाजा तो हो ही चुका था, इसीलिए मिंगकुन जियानचेन से पूछता है कि तुम इतने ज्यादा पावरफुल हो, आखिर तुम हो कौन? और माउली भी कहता है कि आखिर तुमने हमें हराने के लिए इविल मेथड का यूज क्यों किया? तो जियानचेन उनसे कहता है कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, क्या हूँ, ये सब तुम्हें बताने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि तुम्हें समझ में नहीं आएगा, और वैसे भी अब तुम लोग मरने वाले हो तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि तुम्हें पता होना चाहिए या नहीं। इसके साथ ही वो अपने हाथ को ऊपर उठाते हुए किसी स्ट्रांग पावर का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से ब्लड पूल का सारा ब्लड इन लोगों को पकड़ लेता है, जिसकी वजह से ये लोग अब ज्यादा मूव नहीं कर पा रहे थे और वहां से भाग भी नहीं सकते थे। इसीलिए ये दोनों जियानचेन से पूछते हैं कि आखिर ये क्या है, जिस पर जियानचेन उन्हें बताता है कि ब्लड वाइन्स हैं और मेरे ब्लड स्पेस के अंदर ये तुम लोगों को खा जाएंगी और ये कुछ ही देर में तुम्हें अपने अंदर मिला लेंगी, जिसकी वजह से तुम्हारे सारे न्यूट्रिएंट्स इनके अंदर समाहित हो जाएंगे। इतना कहते ही वो इस ब्लड स्पेस से बाहर जाने लगता है, क्योंकि ये वाइन्स भले ही उसकी ऑर्डर्स फॉलो करती हो लेकिन वो भी इसे हर्ट करती हैं, इसलिए वो यहाँ से बाहर जा रहा था ताकि उसे और ज्यादा कोई हर्ट ना हो। अब जियानचेन को जाता हुआ देखकर ये लोग भी फड़फड़ाने लगते हैं और जियानचेन से माफी मांगते हुए अपने साथ ले जाने के लिए कहते हैं, जिस पर जियानचेन मुस्कुराते हुए कहता है कि तुम लोगों ने ही अटैक किया था, खैर आपको इससे फर्क नहीं पड़ता है, अब तुम लोग मरोगे और मेरे पास मार्शल स्पिरिट भी होगी। जिसके बाद वो तिरछी नजर से इनकी तरफ देखते हुए वहां से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि अब जियानचेन ने उस मार्शल स्पिरिट को भी हासिल कर लिया था, जिसे देखकर वो थोड़ा खुश हो जाता है क्योंकि अब इसकी हेल्प से वो अपनी स्ट्रेंथ को एक लेवल से इंक्रीज कर सकता है। तभी हम जियानचेन के आसपास देखते हैं जहां कुछ एकदम से गुजरता है और ये बात जियानचेन भी नोटिस कर लेता है और जैसे ही वो चीज स्पीड में जियानचेन पर अटैक करती है तो वो उसे इजीली डॉज कर जाता है। लेकिन उसे देखने के बाद पता चलता है कि वो तो एक सोल ईटिंग बीस्ट है जो कि एक कैट होती है और जियानचेन ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि एंशिएंट सोल सेक्ट वालों के पास एक सोल ईटिंग बीस्ट भी होगा, इसीलिए वो खुद को थोड़ा लकी मानने लगता है। जियानचेन बीस्ट को देखकर खुश इसीलिए हो रहा था क्योंकि एक बीस्ट सेक्रेड स्पिरिचुअल लिक्विड को स्पिरिचुअल एसेंस में रिफाइन करने में हेल्प कर सकता है और यही कारण है कि एक डिवाइन गॉड भी एक स्पिरिचुअल बीस्ट को अपना पेट बनाने की कोशिश करता है। लेकिन अब इस बीस्ट को देखकर जियानचेन सोचता है कि इस बीस्ट की ब्लड लाइन की पावर तो अभी तक पूरी तरीके से एक्टिवेट भी नहीं हुई है, इसीलिए ये बीस्ट अगर चाहे भी तो इस मार्शल स्पिरिट को स्वैलो नहीं कर सकता है। तभी वो बीस्ट जियानचेन को धमकाते हुए कहता है कि ओए चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, ये जगह सिर्फ मेरी है, यहाँ पर जो कुछ भी है वो सिर्फ मेरा है। तो जियानचेन उससे कहता है कि कहीं तुम ये तो नहीं समझ रहे हो कि ये मार्शल स्पिरिट भी तुम्हारी है, जिस पर वो कहता है कि ऑफकोर्स ये मेरी है। तो जियानचेन उससे हंसते हुए कहता है कि नॉर्मली अगर तुम मांगते तो मैं तुम्हें दे देता, लेकिन इस समय मुझे अपनी स्ट्रेंथ को अर्जेंटली इंप्रूव करना है, इसलिए I am sorry मैं तुम्हें ये नहीं दे सकता हूँ। उसकी बात सुनकर स्पिरिट बीस्ट उसे घूर घूर देखने लगता है और कहता है कि मैं तुम्हें खा जाऊंगा, जिस पर जियानचेन कहता है कि चाहे तुम कुछ भी कर लो मैं तुम्हें नहीं देने वाला हूँ।
तो वो स्पिरिट बीस्ट सीधे जियानचन पर अटैक करते हुए कहता है कि आज तो मैं तुम्हें काट काट के मार डालूंगी। इस पर जियानचन कहता है कि तुम तो इतने छोटे होने के बावजूद भी अपना टेम्पर इतनी जल्दी लूज कर जाते हो, अभी तो तुम्हें बहुत कुछ सीखना बाकी है। इतना कहते ही वो 13 style of heaven sealing skill का यूज कर देता है और उस स्पिरिट बीस्ट को अपनी बाइंडिंग टेक्निक में बांध देता है, जिसकी वजह से वो नीचे धड़ाम से गिर जाती है। ये देखकर जियानचन मुस्कुराने लगता है और कहता है कि अब तो सुधर जाओ। तभी वो थोड़ा हैरान होते हुए सामने देखता है तो पता चलता है कि वो बिल्ला रो रहा है और वो रोते हुए कहता है कि तुमने मेरा मार्शल स्पिरिट क्यों चुरा लिया। अब उसकी इस क्यूटनेस को देखकर जियानचन उसके पास बैठ जाता है और कहता है कि अब चूंकि मैं तुम्हें ये मार्शल स्पिरिट तो नहीं दे सकता हूँ, बस इसकी बजाय मैं तुम्हें कुछ और दे सकता हूँ। और फिर उसे बताता है कि मैं तुम्हें तुम्हारी ब्लड लाइन की पावर को फुल्ली स्टिमुलेट करने में हेल्प कर सकता हूँ, जो कि इस फिफ्थ ग्रेड के मार्शल स्पिरिट से कहीं ज्यादा बेहतर होगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरे साथ गॉड बीस्ट कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होगा। तो ये कैट बीस्ट जियानचन से कहता है कि कहीं तुम मुझसे मजाक तो नहीं कर रहे हो, कहीं तुम ये सब करके मुझे अपना पेट तो नहीं बनाना चाहते हो। उसकी बात सुनकर जियानचन जोर जोर से हंसने लगता है और उसे कहता है कि मैं लिंग जियानचन हूँ और मुझे इन सब ट्रिक्स का यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद वो अपनी बाइंडिंग टेक्निक से उसे फ्री कर देता है और उसे थोड़ी देर अच्छे से सोचने के लिए कहता है, क्योंकि वो अब मार्शल स्पिरिट को एब्जॉर्ब करने जा रहा था। जिसके बाद वो उसका रिप्लाई लेने के लिए इंतजार करेगा, जिस पर अब वो कैट बीस्ट भी सोचने लगता है कि उसे एक इंसान पर भरोसा करना भी चाहिए या नहीं। इसके बाद अब जियानचेन एक जगह बैठ जाता है ताकि वो जल्द से जल्द इस मार्शल स्पिरिट को एब्जॉर्ब कर सके, क्योंकि उसके पास मैजिकल सीक्रेट लैंड में रुकने का अब ज्यादा समय बाकी नहीं था। इसीलिए वो तुरंत ही होली रिंग ऑफ ट्रैंक्विलिटीज को बाहर निकालकर मार्शल स्पिरिट को एब्जॉर्ब करने का प्रोसेस स्टार्ट कर देता है। अब मार्शल स्पिरिट को एब्जॉर्ब करते हुए जियानचेन सोचता है कि fifth grade green martial spirit उसके होली रिंग ऑफ ट्रैंक्विलिटीज के लिए एकदम परफेक्ट है, क्योंकि इसकी वजह से उसका होली रिंग ऑफ ट्रैंक्विलिटीज अपनी ब्रेक थ्रू करने के बाद fourth grade red martial spirit में ट्रांसफॉर्म हो सकता है। अब जियानचेन की इसी सोच के साथ ये सीन यहीं कट जाता है। अगले सीन में हमें अगला दिन दिखाया जाता है, जहां पर जियानचेन अभी भी कल्टीवेशन में बिजी होता है और कैट बीस्ट उसके सामने बैठकर उसका वेट कर रहा होता है। तभी जियानचेन अचानक से ही अपनी आंखें खोलता है और हम देखते हैं कि उसकी बॉडी से बहुत तेज ऑरा बाहर निकलता है, जिसकी वजह से उसका holy ring of tranquility break through करने लगता है और बस कुछ ही देर में उसका holy ring of tranquility अपने ब्रेक थ्रू में सक्सेसफुल हो जाता है। जिसके साथ ही जियानचेन स्पिरिचुअल रेल्म के पीक पर पहुंच चुका था, जिसे देखकर कैट भी सोचता है कि उसे जियानचेन पर भरोसा करना भी चाहिए या नहीं, लेकिन वो सोचता है कि इसने मार्शल स्पिरिट को इतनी इजीली ऑब्जर्व कर लिया, जरूरी कोई सिंपल इंसान नहीं है, इसलिए उसे इस बात का बेनिफिट ले लेना चाहिए। तभी जियानचेन उससे पूछता है कि तुमने क्या सोचा है, और उसके पूछने के साथ ही ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड हमने देखा था कि जियानचेन ने अपने मार्शल स्पिरिट के फ्यूजन को खत्म कर लिया था, जिसके साथ ही उसका होली रिंग ऑफ ट्रैंक्विलिटीज भी अपग्रेड हो चुका था। इसके अलावा वो अपनी मार्शल स्पिरिट के पीक पर पहुंच चुका था। जिसके बाद वो सोल ईटिंग बीस्ट से पूछता है कि तुमने क्या फैसला किया, क्या तुम मेरे ऑफर को एक्सेप्ट करना भी चाहते हो या नहीं। जिस पर वो सोल ईटिंग बीस्ट जियानचेन की तरफ बढ़ते हुए उसके ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है। जिसके बाद सोल ईटिंग बीस्ट जियानचेन के साथ कॉन्ट्रैक्ट को साइन करने लगता है और बस कुछ ही देर में ये कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो जाता है। जिसके साथ ही हम देखते हैं कि इन दोनों के माथे पर एक अलग अलग निशान आ चुका था, जो कि देखने में लगभग सेम सा ही होता है। इसके तुरंत बाद जियानचेन अपने प्रॉमिस को पूरा करते हुए अपनी पावर से वहां पर एक ड्रैगन सोल को समन कर लेता है, जो कि गॉड ब्लड लाइन की पावर होती है, जिसे वो कैट बीस्ट को दे देता है और बताता है कि जब तुम इसे ऑब्जर्व कर लोगे तो तुम्हारी पावर्स पूरी तरीके से स्टिमुलेट हो जाएगी। जिस पर कैट बीस्ट भी उस ड्रैगन सोल को लेते हुए ओके बोलता है और फिर उसे तुरंत ही चट कर जाता है, जिस पर अब जियानचन उससे पूछता है कि तुम्हें कैसा लग रहा है, जिस पर वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और एकदम उल्टा होकर लेट जाता है। अब चूंकि ये कैट बीस्ट इस पावर को इमीडिएटली डाइजेस्ट नहीं कर सकता था, इसीलिए उसे कुछ टाइम लगने वाला था और वो काफ़ी देर तक सोने वाला था, इसीलिए अब जियानचन उसे स्पिरिचुअल बीस्ट स्पेस में भेज देता है क्योंकि वो इन लोगों के लिए एकदम सेफ होता है। अब चूंकि मैजिकल सीक्रेट लैंड भी बस कुछ ही देर में क्लोज होने वाला था, इसीलिए वो भी यहाँ से सीधे हाउतियन सेक्ट की तरफ जाने लगता है। इधर हम कुइंग के साथियों को देखते हैं जो कि टेलीपोर्टेशन एरे को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे क्योंकि अब वो फाइनली यहाँ से जिंदा बच के जा रहे थे। क्योंकि वो लोग यहाँ आए थे तब उन्होंने सोचा था कि ये जगह अपॉर्चुनिटी से भरी हुई होगी, लेकिन ये तो उनके लिए किसी पुर्गेटरी से कम नहीं था। लेकिन कुइंग और उसके ग्रुप को यहाँ से टेलीपोर्टेशन के जरिए जिंदा वापस जाते हुए देखकर इलेवन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि अब उसके पास इतना टाइम ही नहीं था कि वो सोल कंट्रोलिंग स्पेल को भी यूज कर सके और इन लोगों को खत्म कर सके। जिस पर सीतू को इंसान उसे शांत करते हुए बताता है कि इन लोगों के पास अब इतनी भी ताकत नहीं है कि यहाँ से वापस जाने के बाद ये कोई भी ट्रबल क्रिएट कर सकें, जिस पर वो खुश हो जाता है क्योंकि वो जानता था कि जियानचन के होते हुए ये लोग दोबारा कोई हरकत नहीं करने वाले हैं। जिसके साथ ही ये लोग भी यहाँ से टेलीपोर्ट हो जाते हैं। इसके बाद हम हाउतियन सेक्ट के मार्शल आर्ट फील्ड को देखते हैं जहाँ पर सभी लोग टेलीपोर्ट होकर आए थे, जिसे देखकर तो वहाँ खड़े लोग हाउतियन सेक्ट की पावर की बातें करने लगते हैं कि वो कितना ज्यादा पावरफुल है, उसने सीक्रेट लैंड से सभी को एक साथ एक ही जगह पर टेलीपोर्ट कर लिया। वहीं पर खड़े कुछ लोग एक दूसरे से कह रहे होते हैं कि हमें आपस में इतनी तेज तेज बात नहीं करनी चाहिए, अगर किसी ने सुन लिया कि हमारे कितने लोग इसमें सक्सेसफुल हुए हैं तो वो उन्हें मारकर उनकी जगह हासिल कर लेंगे। इनकी इस बात को जियानचन भी सुन लेता है और वो समझ जाता है कि उसके साथियों की जान खतरे में हो सकती है, इसलिए वो जल्द से जल्द उन्हें ढूंढने लगता है। वो जानता था कि हाउतियन सेक्ट में भले ही हजारों नए डिसाइपल्स को एक्सेप्ट किया गया हो, लेकिन इसके बावजूद भी ब्लू फायर सिटी सिर्फ तीन ही प्लेसेस को हासिल करने में कामयाब रही। और वैसे भी हाउतियन सेक्ट के वीकेस्ट डिसाइपल भी स्पिरिचुअल रेल्म के सेवेंथ ग्रेड पर हैं, जो कि डार्क इलेवन और कोइन सेतु के लिए डेंजरस हो सकते हैं। तभी पीछे से कुछ लोग भागते हुए निकलते हैं और वो चिल्ला रहे होते हैं कि चलो चलो वहां पर लड़ाई हो रही है, चलो खूब मजे करेंगे। इस बात को जियानचन भी सुन लेता है और वो जब देखता है तो वहां उसे पता लगता है कि कोइन सेतु और डार्क इलेवन को तो कुई यिंग और उसके साथियों ने घेर रखा है, जिसे देखते ही जियानचन उन्हें बचाने के लिए चला जाता है। वहीं कोई यिंग डार्क इलेवन और कोइन सेतु को धमकाते हुए कहता है कि अगर तुम दोनों जिंदा रहना चाहते हो तो कॉपर और गोल्ड एलॉय जो कि तुमने हमसे लिया था वो हमें वापस कर दो। इसके अलावा अपने कल्टीवेशन को डिस्ट्रॉय करने के साथ साथ अपने स्पॉट यानी कि अपने प्लेसमेंट को हमारे लोगों को दे दो, जिससे हम तुम्हें जिंदा छोड़ देंगे। लेकिन डार्क इलेवन भी इनके सामने झुकने वाला नहीं था, इसलिए वो साफ साफ कह देता है कि वो इन दोनों को कुछ भी नहीं देने वाला है, चाहे वो लोग इसके साथ जो चाहे कर लें, क्योंकि उसे पता था कि जियानचन बस यहाँ आता ही होगा और जब वो आएगा तो इन लोगों की बैंड बजा के रख देगा। लेकिन शायद कोई इनके सिर पर किसी पावरफुल आदमी का हाथ था, इसीलिए वो बिना डरे इन लोगों को फिर से धमकाने लगता है, जिस पर अब सीतू कुंशान को भी गुस्सा आने लगता है और वो अपनी स्वॉर्ड निकालते हुए कहता है कि अपनी बकवास बंद करो, हम ब्लू फायर सिटी से हैं और जियानचन ने पहले भी मेरी जान बचाई है, इसलिए अब मैं किसी भी हालत में सरेंडर नहीं करने वाला हूँ। इतना कहते ही वो एक पावरफुल स्किल का यूज कुइंग की तरफ कर देता है और इसके साथ ही वो डार्क इलेवन को भी उसे ज्वाइन करने के लिए कहता है, जिस पर डार्क इलेवन भी खुश होते हुए अपने फॉर्म में आ जाता है और स्टार स्वॉर्ड स्किल की पावर का यूज करते हुए क्रॉस स्टार मीटियोर की वर्षा कर देता है। और जैसे ये दोनों अटैक कुइंग को लगने ही वाले होते हैं कि तभी उनके सामने एक आदमी आ जाता है जिसका नाम कुई यिनफी होता है और ये भी गुयान सिटी से होता है और वो आते ही इनके अटैक को डिस्ट्रॉय करने के लिए नाइन सन डिवाइन फिस्ट का यूज कर देता है। उसकी पावर इतनी ज्यादा टेरिफाइंग होती है कि इन दोनों के अटैक एक ही बार में डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और इसकी वजह से ये दोनों ही इंजर्ड होकर दूर जा गिरते हैं। और यूनफी इनका मजाक उड़ाते हुए इन्हें कचरे का ढेर बोलता है और कहता है कि तुम्हारा जियानचन भी मेरे सामने कुछ नहीं है, मैं उसे जब चाहे तब मसल सकता हूँ। जिस पर कुइंग उसे बताता है कि उसे जियानचन को हल्के में नहीं लेना चाहिए, उसके पास इतनी सारी ट्रिक्स हैं जिससे उसे केयरफुल रहना चाहिए। कुइंग को लग रहा था कि क्वीन फी उसके सामने एक दीवार की तरह बन जाएगा जो कि जियानचन से उसकी रक्षा कर पाएगा, लेकिन कुइंग की बात को सुनकर क्वीन फी थोड़ा नाराज हो जाता है और वो उससे कहता है कि कहीं तुम्हें ये तो नहीं लगता है कि मैं जियानचन के सामने हार जाऊंगा। जिस पर कुइंग उससे माफी मांगते हुए कहता है कि उसका कहने का ये मतलब नहीं था। जिस पर क्वीन फी कहता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता है कि तुम्हारी बात का क्या मतलब है, लेकिन जैसे ही जियानचन मेरे सामने आएगा तो मैं उसे खत्म कर दूंगा। तभी वहां पर जियानचन भी आ जाता है जो कि काफी गुस्से में होता है। उसे जैसे ही ये दोनों देखते हैं तो ये दोनों को थोड़ा सुकून मिलता है और आते ही जियानचन अपनी शैडो ब्लड स्लैश की एक पावरफुल टेक्निक का यूज करते हुए सीधे क्वीन फी पर अटैक कर देता है। लेकिन क्वीन फी भी जियानचन को अपनी तरफ आते हुए देख लेता है और वो भी अपनी पावर का यूज करते हुए phoenix soaring nine heavens technique का यूज करते हुए सीधे जियानचन पर अटैक कर देता है और इन दोनों के अटैक एक दूसरे से टकरा जाते हैं, जिससे एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट क्रिएट होता है। वो इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वहां पर खड़े लोग कुछ कदम पीछे हट जाते हैं और उन्हें लगता है कि शायद इस अटैक से जियानचन मारा गया होगा। पहले तो क्वीन फी को भी ऐसा ही लगता है, लेकिन जैसे ही वो जियानचन को जिंदा देखता है तो ये देखकर उसे भी काफी हैरानी होती है कि जियानचन अभी तक एकदम सही सलामत है। वहीं क्वीन फी की पावर को देखने के बाद वुजो को यकीन हो जाता है कि इसीलिए क्वीन इतना ज्यादा कॉन्फिडेंट हो रहा था क्योंकि उसके पास जेनवू रेल्म के एट्थ ग्रेड वाले वॉरियर का बैकअप है। इधर क्वीन फी सोच रहा था कि जियानचन सिर्फ स्पिरिचुअल रेल्म के पीक पर है, भले ही मैंने अपनी फुल स्ट्रेंथ का यूज नहीं किया, लेकिन बावजूद इसके उसने मेरे अटैक को आसानी से रोक लिया, ये कोई ऑर्डिनरी पर्सन नहीं है। तभी भीड़ में खड़ा हुआ एक आदमी कहता है कि मैं इसे जानता हूँ, ये तो ब्लू फायर सिटी से है। जिस पर दूसरा कहता है कि क्या बकवास कर रहा है, इतनी छोटी सी सिटी से इतना जीनियस इंसान कैसे आ सकता है। जिस पर वो आदमी सभी को बताता है कि इस आदमी के पास जो क्वालिफिकेशन है, जो पावर है, वो रेयर होती है और ये कई सौ साल में किसी एक के पास ही ऐसा होता है। तो दूसरा आदमी कहता है कि शायद तुम सही कह रहे हो, क्योंकि ये स्पिरिचुअल रेल्म पर होने के बावजूद भी एक ऐसे आदमी से फाइट कर गया जो कि गुइयान सिटी का सबसे पावरफुल इंसान माना जाता है। जिस पर तीसरा आदमी कहता है कि शायद इसके अब दिन भर चुके हैं, क्योंकि ये गुइयान सिटी के सबसे पावरफुल इंसान से फाइट करने जा रहा है जो कि इससे कई लेवल आगे है। वहीं सामने के पैलेस में खड़े हुए हम एक आदमी को देखते हैं जो कि जियानचन को देखकर कहता है कि स्पिरिचुअल रेल्म के पीक पर होने के बावजूद भी ये आदमी इतना ज़्यादा पावरफुल है और इसके पास बेहतरीन फाइटिंग टेक्निक्स भी हैं, तो क्या हमें इस फाइट को रोकने के लिए एक्शन लेना चाहिए। और ये बात वो मिस पैंग से बोल रहा था जो कि उसके पीछे खड़ी हुई थी। इस आदमी का नाम हाओ हेन होता है और ये हाओटियन सेक्ट के डैंकुई हॉल का वाइस लीडर होता है। उनकी बात को सुनकर मिस पैंग कहती है कि आखिर पॉइंट क्या है, वो लड़का खुद ही मरना चाहता है क्योंकि उसकी करंट स्ट्रेंथ के हिसाब से वो एट्थ ग्रेड ऑफ जेनवू रेल्म के किसी वॉरियर को नहीं मार सकता है और क्वीन फी का वैसे भी हाउटियन सेक्ट में बैकअप है, इसलिए हमें खुद के लिए कोई भी ट्रबल क्रिएट नहीं करना चाहिए। मिस पैंग का पूरा नाम पैंग हुई है और ये भी हाउटियन सेक्ट की शेनुअन हॉल की वाइस लीडर हैं। इसके बाद वो कहती हैं कि वैसे भी मुझे स्टूपिड लोगों से सख्त नफरत है क्योंकि वो बेवकूफ़ी में कुछ भी कर जाते हैं। मिस पैंग की बात को सुनकर हैन हाओ भी उनकी बात पर एग्री हो जाते हैं और कहते हैं कि ठीक है, हम लोग तब तक वेट करेंगे जब तक ये लोग अपने मैटर को खुद ही सेटल नहीं कर देते हैं, उसके बाद हम इन्हें अपनी सेक्ट में ज्वाइन करा लेंगे। और फिर वो जियानचन की तरफ देखते हुए सोचते हैं कि शायद ये लड़का वैसा ना निकले जैसा कि मिस पैंग कह रही हैं। अपने इस डाउट के साथ ही वो ये होप भी करते हैं कि जियानचन उन्हें सरप्राइज जरूर करेगा। वहीं हम जियानचन को देखते हैं जिसे वहां देखकर डार्क इलेवन और सीधे कुंग सेन उससे कहते हैं कि अच्छा हुआ जो तुम टाइम पर आ गए, वरना हम लोगों को तो खत्म ही हो जाते। जिस पर जियानचन उनकी तरफ बढ़ते हुए कहता है कि क्या तुम लोग ठीक हो, और फिर अपने पास से एनर्जी रिकवरिंग पिल्स की एक बोतल निकालते हुए उन्हें दे देता है ताकि वो खुद को हील कर सकें और बाकी की चीजें उस पर छोड़ देने के लिए कहता है। जिस पर ये दोनों मना कर देते हैं और कहते हैं कि तुम्हें इन सब में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। जिस पर वो गुस्से में पूछता है कि आखिर तुम्हारा मतलब क्या है। जिस पर सीतू कुंग उसे बताता है कि तुम्हारा एनिमी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो ज़ेनवू रेल्म के इर्द गिर्द को मास्टर कर चुका है, तुम्हारा उससे जीत पाना नामुमकिन है और वैसे भी हमने तुम्हें काफ़ी ज़्यादा निराश किया है और अगर तुम हमारे वजह से किसी भी मुसीबत में पड़ गए या फिर मारे गए तो हम कभी भी खुद को माफ़ नहीं कर पाएंगे। जिस पर जियान चैन सीतू कुंग का हाथ पकड़ते हुए उसके हाथ में पिल्स की बोतल थमा देता है और कहता है कि तुम लोग फिक्र मत करो, तुम लोग नहीं जानते हो कि मैं क्या कर सकता हूँ और क्या नहीं, वैसे भी मैं अपनी मौत का खुद से कारण नहीं बन सकता हूँ। अब सीतू कुंग चैन या फिर डार्क इलेवन फिर से उससे कुछ कहें उससे पहले जियान चैन खड़ा हो जाता है और सीधे क्वीन से चिल्लाते हुए कहता है कि तुमने मुझसे कहा था कि तुम मेरे लिए स्लेव बनकर रहोगे, क्या तुम अपने मास्टर को बिट्रे कर रहे हो? जिस पर क्वीन कहता है कि हमने ऐसा कोई प्रॉमिस नहीं किया था और वैसे भी उस समय तुम्हारे सोल कंट्रोलिंग स्पेल से हम लोग बंधे हुए थे, इसलिए फोर्सफुली तुम हमसे कॉपर एंड गोल्ड एलॉय को माइन करवा रहे थे। अगर आज हम लोग क्वीन से नहीं मिले होते तो हमारे ऊपर से सोल कंट्रोलिंग स्पेल का असर कभी खत्म नहीं होता और हम लोग पूरी जिंदगी भर मरने तक तुम्हारे गुलामी बन के रहते। इस पर जियानचन हंसते हुए कहता है कि चलो अच्छा है कि तुम्हें ये तो पता चला कि तुम मेरे सोल कंट्रोलिंग स्पेल से कभी आज़ाद नहीं हो सकते हो, लेकिन इसके बावजूद भी तुमने मेरे दोस्तों को हर्ट करने की हिम्मत कैसे की? तो क्वीन हंसते हुए कहता है कि लगता है तुम बहरे हो चुके हो, मैंने अभी भी तो बताया कि हमारे ऊपर से तुम्हारे सोल कंट्रोलिंग स्पेल को हटाने वाला कोई और नहीं कोई इन्फी है। जिस पर क्वीन कहता है कि मैंने बस एक हाथ से ही तुम्हारे इस स्पेल को तोड़ दिया, उसके बावजूद भी तुम इसे मेरे सामने डरा रहे हो। जिसके जवाब में जियानचन कहता है कि अच्छा मुझे तो नहीं लगता है कि उसे ऐसी बात है। और फिर हम देखते हैं कि वो अपनी फिंगर को ऊपर उठा लेता है जिसमें कोई अलग सी पावर ही जनरेट हो रही थी। ये देखकर कुइंग काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और कहता है कि नहीं, मुझे नहीं लगा था कि इसके पास एक डेडली मूव ही होगा। और वो डर के मारे कुइनफी के पीछे आकर छुप जाता है। जिस पर कुइनफी कहता है कि तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरे रहते तुम्हें बिल्कुल भी हर्ट नहीं कर पाएगा। लेकिन कुइंग की तो हालत ख़राब हो चुकी थी, इसलिए वो उसकी कोई बात नहीं सुनता है। जिस पर क्वीन भी उसे बचाने का डिसाइड करते हुए अपनी पावर जनरेट करने लगता है और कहता है कि गुइयान सिटी के किसी भी इंसान को मेरे सामने कोई भी हर्ट नहीं कर सकता है, और फिर अपनी पावर को ज़मीन में मार देता है, जिसकी वजह से उसके सामने एक पावरफुल शील्ड जनरेट हो जाती है। और इसी के साथ ही एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.